वालों में खत्म हो गया। तो फ़ोन कर दिया, कल जो है बढ़ा के न्यूज़पेपर आएगा। तो कल से जो है, कल से तो पक्का मिल जाएगा। आज सुबह सुबह ही सारा खत्म हो गया, तो इसलिए शाम वालों को कल से मिल जाएगा। ठीक है। नीरज कुमार जी, शिवराज जी, मीनू द्यावना जी, आर डी चारण जी, जितेंद्र बैरवा जी, गुड इवनिंग सभी लोग, सभी online and offline friends, good evening. Newspaper inclusive कैसे इलेक्शंस? इंक्लूसिव इलेक्शंस यानी जिसमें सभी वर्ग का समावेश हो, यानी सबको मतदान का अधिकार मिले, उसे क्या बोलेंगे? इंक्लूसिव इलेक्शंस। ट्रूथफुली मतलब सत्य रूप से, तो ये सब्जेक्ट प्लूरल है, तो यहाँ वर्ब है रिफ्लेक्ट, तो रिफ्लेक्ट में एस का यूज नहीं होगा क्योंकि प्लूरल सब्जेक्ट के साथ वर्ब की फर्स्ट फॉर्म में एस नहीं आएगा। तो ग्रामर आ गया ना। अब ये प्रेजेंट सिंपल है, रिफ्लेक्ट करते हैं, प्रतिबिंबित करते हैं। रिफ्लेक्ट व्हाट? द एक्सप्रेशन माने अभिव्यक्ति ऑफ, इस ऑफ का ऑब्जेक्ट बताओ, इस ऑफ का ऑब्जेक्ट क्या है फ्रेंड्स बता दो, बोलो क्या है, बोलो सैनी क्या है, ऑफ का ऑब्जेक्ट क्या है, बोलो, अरे बता ही नहीं पा रहा, ऑफ का ऑब्जेक्ट क्या है? यस, क्या है? विल। विल का मतलब इच्छा, ये डिटर्मिनर और ये क्या है? एडजेक्टिव, ये आयरन मॉडल। सामूहिक, ये विल मॉडल वर्ब नहीं है, ये विल क्या है? इच्छा है, नाउन है। तो सामूहिक इच्छा का अभिव्यक्ति को रिफ्लेक्ट करते हैं कौन? इंक्लूसिव इलेक्शंस, यानी सभी वर्गों को इंक्लूड करने वाला इलेक्शन क्या कहलाएगा? इंक्लूसिव। इंक्लूड से बना है, सबको शामिल करने वाला इंक्लूसिव। अब विल ऑफ द पीपल, लोगों, ये ऑब्जेक्ट हो गया और ये क्या है? प्रेपोजिशन, ठीक है ना। तो ये हो गया कि लोगों के सामूहिक इच्छा के अभिव्यक्ति को रिफ्लेक्ट, प्रतिबिंबित करते हैं कौन? इलेक्शंस। अब देखो एंड के बाद बताया है कि कॉमन फैक्टर, एंड के बाद जो चीज रिपीट होती है वो क्या हो जाता है? साइलेंट हो जाता है। तो यहां पर एंड किसको साइलेंट किया है? इलेक्शंस। इंक्लूडिव, इंक्लूसिव इलेक्शंस यहां भी आएंगे।
लेकिन इस बार सब्जेक्ट को क्या किया है? साइलेंट कर दिया। ये inclusive elections are a hallmark, पहचान ऑफ डेमोक्रेसी, लोकतंत्र की क्या है? मुख्य पहचान होते हैं, हॉलमार्क मुख्य पहचान होते हैं। Comma, chief election commission commissioner Rajiv Kumar said here on Monday, Monday को उन्होंने ये बात कही। Even as, even as he, अब देखना, ही चैलेंजेस ऑफ, मतलब उन्होंने जब ये बात कही ना कि कल इंक्लूसिव इलेक्शंस लोगों के कलेक्टिव will को रिप्रेजेंट करते हैं, तो तब उन्होंने एक बात और भी कही, as he, even as he the challenges of social media, preposition का ऑब्जेक्ट क्या है? सोशल मीडिया ऑब्जेक्ट है। सोशल मीडिया के चैलेंजेस, सोशल मीडिया के, अब एज कंजंक्शन है, ही सब्जेक्ट है, तो यहाँ क्या आएगा? वर्ब, और ये वर्ब ट्रांजिटिव वर्ब होगा जो इस ऑब्जेक्ट को सपोर्ट करेगा। तो चैलेंजेज को, चैलेंजेज को, चैलेंजेज को, चैलेंजेज को, चलो तो एज ही कौन है? इलेक्शन कमिश्नर है। इलेक्शन कमिश्नर ने सोशल मीडिया के चैलेंजेज, चैलेंजेज को स्ट्रेस किया, फेस किया, कहा, फोकस किया। चलो ए वाले हाथ उठाएँ, बी वाले हाथ उठाएँ, सी वाले हाथ उठाएँ। गलत है, क्योंकि सोशल मीडिया की जो चुनौती है उस चुनौती पर उन्होंने जोर देकर कहा। इलेक्शन कमिश्नर सोशल मीडिया के चुनौती को फेस नहीं किया, वो कह रहे हैं कि जब यहाँ पर उन्होंने ये बात कही कि जो डेमो इंक्लूसिव इलेक्शन है वो रिफ्लेक्ट करते हैं लोगों की सामूहिक अभिव्यक्ति को, और साथ में उन्होंने इस बात पर भी जोर भी दिया, उन्होंने सोशल मीडिया के चुनौती पर जोर दिया, जोर देकर कहा, क्या जोर देकर कहा? And their intersection with election management bodies, चुनाव प्रबंधन की जो बॉडीज का मतलब इकाइयाँ, ऑर्गेनाइजेशंस, चुनाव प्रबंधन की जो बॉडीज हैं उनके साथ सोशल मीडिया का इंटरसेक्शन, इंटरसेक्शन का मतलब ऐसे इन दो रोड आपस में काटते हैं ना, तो मिलन बिंदु, इनका मिलान, यानी कि चुनाव में सोशल मीडिया जो है, चुनाव प्रबंधन की जो बॉडीज हैं, उनके साथ उनका, उनको दो चार होना पड़ता है, यानी उनके साथ उनको इंटरेक्ट करना, इंटरसेक्शन होता है। यानी क्या मतलब है कि चुनाव प्रबंधन की जो ऑर्गेनाइजेशन है, बॉडीज हैं, इकाइयाँ हैं, उनका इंटरसेक्शन किसके साथ होता है? सोशल मीडिया के साथ होता है। ये कैसे होता है कि आप जानते हैं कि सोशल मीडिया पर जो मतदाता हैं उनका एज ग्रुप, उनका आर्थिक और जातीय और धार्मिक जानकारी मिल जाती है सोशल मीडिया को, तो वैसे लोगों को पार्टियाँ क्या करती हैं? टारगेट करती हैं और उनको लुभाने की कोशिश करती हैं। तो ये क्या हो गया? इंटरसेक्शन हो गया। तो ये चुनौतियों के इंटरसेक्शन और सोशल मीडिया के चैलेंजेस पर उन्होंने जोर दिया, जोर दिया। इलेक्शन कमिश्नर है यही, उसने सामना किया। अरे ये स-, ये तो समझो कि इलेक्शन कमिश्नर ने कहा, इसका मतलब है कि उन्होंने मीडिया के सामने अपना वक्तव्य दिया, तो वहाँ पर सामना किया, सामना किया या जोर दिया? जोर दिया। इसलिए यहाँ पर क्या आएगा? स्ट्रेस। फेस गलत है। उन्होंने इलेक्शन कमिश्नर ने जोर दिया किस बात पर? चुनौतियों पर और इंटरसेक्शन पे, क्योंकि अगर इस पे नहीं वो किया जाएगा, सोशल मीडिया जो है मतदाताओं को लुभा देती है। जैसे कोई जातीय या धार्मिक भावना को भड़काने का सोशल मीडिया पर फेक न्यूज फैला दिया, फेस फेक न्यूज फैला दिया, तो ये चुनौती है कि नहीं है? तो उस पर उन्होंने जोर दिया। और साथ में इंटरसेक्शन, यानी कि कई चीजें जो होती हैं उनके काम को सोशल मीडिया ही कर देता है। सोशल मीडिया के साथ उनका इंटरसेक्शन होता है, मिलन, दो चार होना पड़ता है। ये बताओ ईएमबी का फुल फॉर्म क्या होगा? Election management bodies. The EMBs, the CC said. देखो ये पूरा समझना चाहिए था कि चीफ इलेक्शन कमिश्नर का ये पूरा स्टेटमेंट है, तो वहाँ पर सामना कहाँ से आ जाएगा? स्ट्रेस का मतलब है जोर देकर कहना, स्ट्रेस आएगा, जोर देकर कहा। द ईवीएम्स, ये father subject, the CC said, CC ने कहा, Expected social media platforms. अब देखना जरा, इलेक्शन मैनेजमेंट जो बॉडीज है, ऑर्गेनाइजेशन है, उन्होंने एक्सपेक्ट किया था किसको? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स को। किस लिए? यूज करने के लिए देयर एल्गोरिथम पावर। प्रोग्रामिंग में एल्गोरिथम होता है ना, तो उनके एल्गोरिथम के पावर को यूज करने के लिए सोशल मीडिया से उम्मीद किया। कौन किया? ईवीएम ने। आगे to red flag fake news. अब आगे देखो दूसरा है टू, अब बताओ क्या होगा। टू है यहां पर रेड फ्लैग वर्ब की यहां पर क्या है समझो, रेड फ्लैग तो नाउन होता है, लेकिन रेड फ्लैग किसको करना है? फेक न्यूज, यानी फेक न्यूज पर लाल झंडी, यानी फेक न्यूज पर रोक लगाना। लाल बत्ती लगा देते, लाल झंडी दिखाते हैं तो ट्रेन रुकती है ना, उसी तरह यहां रेड फ्लैग फेक न्यूज, यानी फेक न्यूज को रेड फ्लैग करना, यानी फेक न्यूज को रोकने के लिए टू रेड फ्लैग। यहां रेड फ्लैग का मतलब क्या है? रोकना। किसको? फेक न्यूज को रोकने के लिए और अपने एल्गोरिथम पावर का यूज करने के लिए जो इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज हैं उन्होंने एक्सपेक्ट किया था किससे? सोशल, सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का मतलब क्या है? यूट्यूब, फेसबुक और ट्विटर से उम्मीद किया था कि उनके पास एल्गोरिथम का पावर है, प्रोग्रामिंग का पावर है, तो उसका यूज करके ऐसे फेक न्यूज को क्या कर दें? रोकें। तो रेड फ्लैग यहां नाउन नहीं है, वर्ब है। अब यहां पर टू और वर्ब के बीच में क्या आएगा? एडवर्ब। अब ये बताओ कि इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी ये सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से फेक न्यूज को रेगुलरली रोकने के लिए उम्मीद करेगा या इररेगुलरली? तो ये तो गलत है, रेगुलरली ना। अब देखना, अकेजनली या हमेशा, बोलो कभी-कभी या हमेशा, ये भी गलत है। यहां लोकप्रिय रूप से या प्रोएक्टिवली, सक्रिय रूप से, किससे? अति सक्रिय रूप से। अब ये लड़का नहीं समझ रहा है कि अति सक्रिय रूप से का मतलब क्या है। इसका मतलब कि फेक न्यूज बहुत ज्यादा फैल जाए, फैलने से पहले ही एक्टिव हो जाओ। प्रो माने आगे, फैलने से पहले ही चला करके एक्टिव होकर उसको रोक दो, तो क्या हो जाएगा? प्रोएक्टिवली। प्रोएक्टिवली पर किसने किसने किया था? हाथ उठाएं। कई लोगों का सही हो गया प्रोएक्टिवली। जिनका गलत हुआ है वो डिमोरलाइज ना हो।
या प्रोएक्टिवली, क्योंकि यहाँ पर रेड फ्लैग समझ में नहीं आया होगा। रेड फ्लैग में ये ऑब्जेक्ट है और ये वर्ब है, ये इन्फिनिटिव है, बीच में एडवर्ब आया है। आगे चलो, हिज कमेंट्स केम, उसके कमेंट्स, किसके कमेंट्स? इलेक्शन कमीशन। इसका मतलब कि वो जो फेस लिखे थे अगर नहीं समझ में आ रहा था तो आगे उसको छोड़ के आगे बढ़ो। इसमें स्ट्रेटजी ये बता रहा है टीचर कि जब आपको क्लोज टेस्ट में एक ऑप्शन नहीं आ रहा है ना, उसको छोड़ के आगे बढ़ो, गलत मत करो। आगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये यार वो अपना वक्तव्य दे रहा है, इसका मतलब कि वहाँ पर उसने कोई सामना वगैरह नहीं किया, उसने तो उसको जोर देकर कहा, समझ में आ जाता। हिज कमेंट्स केम, उसके कमेंट्स आए एट, अब देखा इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट क्या है? कॉन्फ्रेंस, कॉन्फ्रेंस ऑब्जेक्ट है। कॉन्फ्रेंस के लिए, मीटिंग के लिए हिंदी में तो में का सेंस आता है, लेकिन इंग्लिश में एट। ये डिटर्मिनर है और ये पूरा क्या है? एडजेक्टिव है। दो दिवसीय, यहाँ एस नहीं लगेगा क्योंकि यहाँ ये पूरा एडजेक्टिव का काम कर रहा है तो एस नहीं अलाउ होता है। दो दिवसीय अंतरराष्ट्रीय कॉन्फ्रेंस में उनका ये कमेंट आया ऑन द, अब उस विषय था, कॉन्फ्रेंस का विषय क्या था? Role, framework and capacity of election management body. चुनाव प्रबंधन की जो इकाइयाँ हैं उनकी क्षमता, उनका फ्रेमवर्क का मतलब प्रोसेस या मेथडोलॉजी या ढांचा, और उनकी भूमिका के ऊपर एक कॉन्फ्रेंस आयोजित हुई थी इंटरनेशनल। ठीक है, आगे है by the election commission EC under. अब देखना, अब ये लड़का नहीं समझ रहा है कि यहाँ पर थर्ड में क्या आएगा। अब ये लड़का नहीं समझ रहा, इस लड़के को तो मजा आ गया कि of election management bodies by the election commission under the code. अब यहाँ पर ये जो कॉन्फ्रेंस है उसके लिए आया है कि ये कॉन्फ इस, इस रोल पर, इस टॉपिक के ऊपर एक इंटरनेशनल कॉन्फ्रेंस जिसको विच, विच वाज पैसिव आएगा, विच वाज ऑर्गेनाइज्ड। तो यहाँ पर ऑर्गेनाइज अगर लिखते तो क्या आता? विच वाज ऑर्गेनाइज, ईडी आता, पैसिव। ऑर्गेनाइज किसको किया गया? कॉन्फ्रेंस को, पैसिव आना चाहिए था, लेकिन ऑर्गेनाइज बी के बाद वर्ब की फर्स्ट फॉर्म गलत है। स्पॉन्सरशिप तो कंपनियाँ करती हैं, यहाँ पर इलेक्शन कमीशन स्पॉन्सर करेगा क्या? इलेक्शन कमीशन, कमीशन एक संवैधानिक बॉडी है, वो स्पॉन्सरशिप वगैरह नहीं करती है, तो स्पॉन्सर्ड बाई गलत है। और प्लान्ड बाई भी नहीं, कॉन्फ्रेंस का तो आयोजन किया जाएगा, तो यहाँ पर क्या आएगा? ये इसका होल्ड का क्या है? थर्ड फॉर्म है, हेल्ड।
समझ में आ गया सबके? किसका किसका हेल्ड सही है? अब यहाँ पर which was held था ये। मेरे स्टूडेंट भाइयों, और रोज रोज बताता हूँ कि यहाँ विच और वॉज़ क्या हुआ है? साइलेंट हो गया है। साइलेंट हो गया, इसलिए क्या आया है? हेल्ड बाई। क्या आ गया? Held by the election commission under the cohort on election integrity. ये कोहर्ट, कोहर्ट एक ग्रुप समूह, ऑन इलेक्शन इंटीग्रिटी का मतलब रख उसको, इंटीग्रिटी का मतलब क्या है? एकता। ये ए, ए, नहीं, इंटीग्रिटी का मतलब यहाँ एकता नहीं है, निष्ठा, एक निष्ठ मतलब अपने निष्ठा के साथ जुड़ना, अपने निष्ठा के साथ जुड़े रहने को क्या बोलते हैं? इंटीग्रिटी। यानी कि इलेक्शन चुनाव की, इलेक्शन की निष्ठा यानी ईमानदारी, इलेक्शन की ईमानदारी पर एक समूह के अंतर्गत, के अंतर्गत। लेड, अब ये भी क्या है? Which is, यहाँ भी क्या है? Which was led by the commission, जो कमीशन के द्वारा लेड किया, एंड एस्टेब्लिश्ड, जिसको यहाँ भी which was है, कोई ध्यान नहीं दे रहा है। यहाँ पर एंड के बाद which was silent हो गया है, जिसको स्थापित किया गया और जिसको हेल्ड किया गया as a follow on to the summit for democracy held in December last. समझो यहाँ भी फिर which was है, which was है, बार बार which was silent हो रहा है। पिछले साल दिसंबर में समिट फॉर डेमोक्रेसी नाम के एक कॉन्फ्रेंस को आयोजित किया गया। उस कॉन्फ्रेंस के फॉलो ऑन के रूप में स्थापित किया गया। किसके स्थापित किया गया? किसके द्वारा? कोहर्ट ऑन इलेक्शन इंटेग्रिटी। मैं बता रहा हूँ कि पिछले दिसंबर में समिट माने शिखर वार्ता फॉर डेमोक्रेसी। शिखर वार्ता किसके बीच होता है? देश के प्राइम मिनिस्टर और राष्ट्रपतियों के बीच। बाहर के राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री सबसे टॉप पोस्ट होती है, तो शिखर, समिट माने शिखर, शिखर वार्ता फॉर डेमोक्रेसी। तो बड़े-बड़े राष्ट्राध्यक्षों के बीच में एक मीटिंग हुई थी समिट फॉर डेमोक्रेसी, अमेरिका के लीडरशिप में, चाइना और रशिया वगैरह के खिलाफ। तो समिट फॉर डेमोक्रेसी के, यहाँ टू का मतलब ऑफ है लेकिन टू लग रहा है, के फॉलो ऑन के रूप में, फॉलो ऑन का मतलब किसी प्रोग्राम के बाद में जो एक्टिविटी की जाते हैं, किए जाते हैं, उसको क्या बोल रहा है? फॉलो ऑन। ये फॉलो ऑन डिटर्मिनर ले रहा है, इसका मतलब फॉलो ऑन क्या है? नाउन है के रूप में। यानी इस समिट के बाद में होने वाली एक्टिविटी के रूप में इसकी स्थापना की गई थी। किसकी? Cohort on election integrity. Integrity का मतलब ईमानदारी। चुनाव में धांधली ना हो तो उसे क्या बोल रहा है? इलेक्शन इंटीग्रिटी। उस पर एक ग्रुप बनाया। कब बनाया? दिसंबर वाली कॉन्फ्रेंस के बाद। लेकिन ये कॉन्फ्रेंस तो अभी अक्टूबर में हुई, नवंबर में, अक्टूबर में अभी हुई है हाल में। तो ये कह रहा है कि उसके बाद से ये जो कोहर्ट वाला ग्रुप बना, इसके अंतर्गत इलेक्शन कमिश्नर के द्वारा ये जो है, ये conference on the role of framework and capacity of election management bodies यहां पे डिसाइड हुआ था और उसी के अंतर्गत इसको आयोजित किया गया था। तो यहां पर क्या आएगा बताओ? हेल्ड, यही आएगा ना। स्पीकिंग बोलते हुए, ऑन the, अब बताओ ये डिटर्मिनर है, यहां पर क्या आएगा? नाउन। बोलो क्या आएगा? अब सॉरी, इस प्रेपोजिशन का ऑब्जेक्ट कौन है? चैलेंज। अब यहां पर क्या आएगा? एडजेक्टिव। कैसे चैलेंजेज? चलो प्रेस्ड वाले हाथ उठाएं, प्रेस्ड वाले हाथ उठाएं, प्रेसिंग वाले हाथ उठाएं, अर्जेंटली वाले हाथ उठाएं, सीरियसली वाले हाथ उठाएं। ये एल वाई ये सब क्या है? एडवर्ब। ये सब क्या है? एडवर्ब। क्या है कि मनुष्य के पास बुद्धि तो है, लेकिन जो सेलेक्ट होने वाले लड़के होते हैं ना, उनकी शार्प बुद्धि होती है गधों से। क्योंकि मैंने बताया था कि जब आईएनजी जब एडजेक्टिव बनता है, गधों वाला वाली का सेंस देता है। प्रेस करने वाली चुनौतियां, अर्थात दबाव डालने वाली चुनौतियां। और जब थर्ड फॉर्म से एडजेक्टिव बनता है तो उसका मतलब है हो चुका। एजुकेटेड पर्सन का मतलब एजुकेट हो चुका। इंटरेस्ट, एक्साइटिंग मैच का मतलब एक्साइट करने वाला मैच, और एक्साइटेड फैंस का मतलब एक्साइटेड हो चुके फैंस। एजुकेटेड पर्सन का मतलब क्या है? शिक्षित हो चुके पर्सन। मैरिड वुमन का मतलब शादी हो चुकी। उसी तरह इंटरेस्टिंग मैच का मतलब इंटरेस्ट पैदा करने वाला मैच। उसी तरह से प्रेसिंग चैलेंजेज, प्रेस करने वाली चुनौतियां, मतलब दबाव डालने वाली चुनौतियां। और प्रेस तो प्रेस्ड हो चुकी, अरे चुनौती प्रेस हो चुकी नहीं, चुनौती जनता को दबाव बनाती है। ये अगर करते तुम लोग, इन चीजों पे नहीं ध्यान देते हो, बहुत दुख होता है। कॉन्सेप्ट लड़ना चाहिए, अरे रटते रटते तो इतनी उम्र हो गई, पचास साल के हो गए, अब क्या रटोगे?
इस बार रटने का काम छोड़ो, कॉन्सेप्ट समझो। भूपेंद्र मीणा नाम है, मोबाइल देख रहे हैं। तो यहाँ पर क्या आएगा? अब यहाँ ये तो दोनों एडवर्ब हैं, तो ये नाउन की, ये नाउन है तो नाउन की विशेषता एडवर्ब बताएगा क्या? तो प्रेसिंग नीड्स होगा। बहुत ही दुर्भाग्यपूर्ण है। अब यहाँ देखो, speaking on the pressing challenges, press करने वाली चुनौतियों पर बोलते हुए, अब क्या है? ई एम बीज टुडे। अब ये ऑब्जेक्ट है, अब इसके लिए यहाँ पर सब क्या है? प्रेपोजिशन है, प्रेपोजिशन है। इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज, चुनौतियाँ इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी के सामने, सामने तो क्या हो जाएगा बोलो? आफ्टर गलत है, अब विद भी गलत है, अब सामने इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी के सामने प्रेसिंग चैलेंजेस पर बात करते हुए। अब इन फ्रंट ऑफ और बिफोर दो है। इन फ्रंट ऑफ का मतलब है फेस टू फेस, ये फिजिकल सेंस में होता है, तो यहाँ पर फिजिकल सेंस नहीं है, तो यहाँ पर क्या होगा? बिफोर। कल ही आया था बिफोर के सामने, कल इसलिए मैंने आज दे दिया इसको। बिफोर वाले हाथ उठाए, किसी ने किया है? बिफोर का मतलब के सामने, तो यहाँ बिफोर आएगा। इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज के सामने प्रेस करने वाली चुनौतियों पर बोलते हुए कौन? मिस्टर कुमार, राजीव कुमार। मिस्टर राजीव कुमार, देखो फिर आ गया स्ट्रेस, उन्होंने जोर दिया their intersection with social media platform. इसका मतलब ये भी ध्यान में रखना, अक्सर ऐसा होगा कि कोई क्लोज टेस्ट अगर नहीं आ रहा है, स्ट्रेस नहीं आ रहा था, तो आगे उसका मिल जाता है। कभी-कभी आगे पढ़ोगे ना उसका आंसर दिया रहता है। यहाँ स्ट्रेस माने इंटरसेक्शन पर जोर दिया, यानी जोर देकर उन्होंने इस बात को रखा। क्या रखा? इंटरसेक्शन विद सोशल मीडिया, मतलब ईएमबीज का, इलेक्शन मैनेज बॉडी का सोशल मीडिया के साथ इंटरसेक्शन, यानी कुछ ऐसे बिंदु हैं जहाँ पर इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडी और सोशल मीडिया के बीच में क्या होता है? इंटरसेक्शन होता है, यानी उनके बीच में दोनों की भूमिकाएँ एक साथ मिलती हैं।
उस पर जोर दिया उन्होंने। More, more early or deeper red flagging और फेक न्यूज, कह रहा है कि बहुत पहले या बहुत गहराई में रेड फ्लैगिंग माने लाल झंडी ऑफ फेक न्यूज बेस्ड, ये, ये क्या है? Which, which is based on known modus operandi. Known माने ज्ञात, मोडस ऑपरेंडी का मतलब है काम करने की प्रणाली। बोलो मोडस ऑपरेंडी का मतलब है काम करने की प्रणाली। एंड जानरो, इसको जानरो बोलते हैं, ये बहुत अच्छा वर्ड है, इसको शैली, इसका मतलब क्या है? शैली, कार्य करने की शैली और कार्य करने की प्रणाली, कार्य करने की शैली और कार्य करने की प्रणाली कैसी? ज्ञात पर आधारित फेक न्यूज की और गहराई में रेड फ्लैगिंग और पहले और पहले रेड फ्लैगिंग, ठीक है ना, रेड फ्लैगिंग नॉट एन। अब देखना, अब यहां पर देखना, अब यहां पर क्या आएगा बताओ? इज आएगा, आर आएगा, हैव आएगा, है जाएगा, बताओ क्या होगा? यहां पर सब्जेक्ट क्या है? जो कोई अदर सब्जेक्ट, यहां पर वर्ब है ना, ये सब वर्ब है, तो इस वर्ब का सब्जेक्ट कहां है? बोलो कौन है? कौन है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अगर ऐसा करने लगे तो अच्छे दिन दूर नहीं। इस प्रेपोजिशन का ये क्या है? ऑब्जेक्ट है। और बेस्ड ऑन ये which is यहां पर क्या है? साइलेंट है। जो ऑन का ऑब्जेक्ट क्या है? मोडस ऑपरेंडी और जॉनर, दो ऑब्जेक्ट हैं इसके। तो कार्य की प्रणाली और कार्यशैली, जो ज्ञात कार्यशैली, ज्ञात कार्य प्रणाली और ज्ञात कार्यशैली पर जो आधारित है फेक न्यूज की फ्लैगिंग, ये क्या है? फादर सब्जेक्ट और इसकी मदर। तो रेड फ्लैगिंग सिंगुलर है या प्लूरल है? अब तो प्लूरल वाले तो काट दो। अब इज का यूज करूं या हैज का यूज करूं? अब यहां पर is not an unfair expectation, यानी कि सोशल फ्रॉम द ईएमबी, समझो इलेक्शन मैनेजमेंट बॉडीज की तरफ से अनफेयर एक्सपेक्टेशन, अनुचित एक्सपेक्टेशन नहीं है। एक्सपेक्टेशन किससे किया जा रहा है? सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से, कि यूट्यूब पर, ट्विटर पर, फेसबुक पर अगर फेक न्यूज आ रही है तो थोड़ा और पहले उसकी रेड फ्लैगिंग हो और उसकी और गहराई में रेड फ्लैगिंग हो, तो ये कोई अनफेयर एक्सपेक्टेशन नहीं है। कौन? रेड फ्लैगिंग। रेड फ्लैगिंग समझ रहे हो ना? रोकना। क्लियर है? तो यही है। He said, उन्होंने कहा, सच अ, सच मन, देखो प्रोएक्टिव आ गया ना, सच माने ऐसा प्रोएक्टिव, क्या ऐसा प्रोएक्टिव, बोलो क्या होगा? ऐसा प्रोएक्टिव कानून, ऐसा प्रोएक्टिव रूल, ऐसा प्रोएक्टिव स्कीम, ऐसा प्रोएक्टिव अप्रोच, क्या आएगा? ये कोई रूल, कानून और स्कीम नहीं घोषित हो रही है। वो उम्मीद कर रहे हैं कि जो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म का जो नजरिया है ना, वो थोड़ा प्रोएक्टिव हो जाए, थोड़ा प्रोएक्टिव। अप्रोच का मतलब तरीका या नजरिया, तरीका या नजरिया। तो यहाँ पर बोलो क्या आ जाएगा? अप्रोच आएगा कि नहीं आएगा? अप्रोच किसने किसने सही किया था? अप्रोच नहीं किया था, तुमने क्या किया था? बैठ। इसीलिए यहाँ जो बात हो रही है वह किसी कानून, योजना या नियम की बात हो रही है या सोशल मीडिया से उम्मीद की जा रही है। तो उम्मीद क्या है कि उनके अप्रोच, उनका अप्रोच पॉजिटिव हो, प्रोएक्टिव हो। उनका अप्रोच क्या? प्रोएक्टिव का मतलब कि वो रेड फ्लैगिंग तो करते हैं लेकिन करते करते देर कर देते हैं। दूसरी बात, रेड फ्लैगिंग करते हैं लेकिन गहराई में रेड फ्लैगिंग नहीं कि फिर भी कुछ लोगों तक पहुँच जाता है। रेड फ्लैगिंग को गहराई में करने का मतलब अगर एक गाँव में भी किसी ने कोई सोशल मीडिया पे कुछ डाला तो तुरंत उसको रुक जाए। तो यहाँ लॉ, रूल और स्कीम नहीं, क्या है? प्रोएक्टिव अप्रोच होता है। प्रोएक्टिव, प्रोएक्टिव कभी भी भाइयों बहनों कानून नहीं होता है, प्रोएक्टिव स्कीम नहीं होती। प्रोएक्टिव क्या होती है? अप्रोच होता है। ये कॉम्बिनेशन सीखना है। इसलिए अगर इसको घर जाकर एक बार फिर से पढ़ते तो बड़ा अच्छा होता। टू काउंटर, काउंटर करने के लिए किसको? फेक न्यूज का काउंटर, जैसे पुलिस का एनकाउंटर होता है उसी तरह टू काउंटर फेक न्यूज। अब यहाँ पर सब्जेक्ट क्या है? अप्रोच।
ऐसा अप्रोच किस लिए? फेक न्यूज का सामना करने के लिए, उसके अपोज करने के लिए ऐसा अप्रोच वुड, ये विल का क्या हो गया, ये जो कि पास्ट बैक शिफ्टिंग हो गई है, ये विल ही है, फैसिलिटेट करेगा, सुविधा प्रदान करेगा किसको? क्रेडिबल इलेक्ट्रल आउटकम्स, विश्वसनीय चुनावी परिणामों को फैसिलिटेट करेगा, यानी कि कोई मैनिपुलेट नहीं कर पाएगा फेक न्यूज फैलाकर। आगे देखो दैट, अब सुनो ये क्या कह रहा है, ऐसे इलेक्ट्रल आउटकम जो, दैट का मतलब यहाँ पर क्या है, विच है, जो, ये विच है, जो दैट वुड हेल्प, हेल्प करेंगे। अब वुड हेल्प टू क्या है, प्रिजर्व, टू आना चाहिए था, लेकिन बताया है कि इनफॉर्मल इंग्लिश में हेल्प सेकेंड वर्ब को अपने साथ मर्ज कर लेता है, तो टू कभी-कभी साइलेंट दिखेगा, लेकिन ये टू लगाओ। प्रिजर्व माने संरक्षित करने के लिए हेल्प करेगा कौन, ये प्रोएक्टिव अप्रोच। किसको प्रिजर्व करना है, फ्रीडम्स। कौन से फ्रीडम, विच, जो, दीज, दीज, क्या दीज, दीज मिस कर गया कुछ, फ्रीडम्स विच दीज, अब आगे कुछ मिस हो गया है यहाँ पर, इसलिए मिस हो गया है। रिक्वायर्ड टू थ्राइव, यहाँ पर प्रिजर्व्स, यहाँ पर देखो दैट इज, दैट आर हो जाएगा, that are required to thrive. तो यहाँ फ्रीडम्स दैट आर रिक्वायर्ड, वो फ्रीडम जिनको जरूरत है कि वो थ्राइव करें। थ्राइव का मतलब जानते हो क्या होता है? फलना फूलना। स्वतंत्रता क्या है? लोगों के बीच में चुनाव की स्वतंत्रता क्या है? फले फूले। मैं किसको वोट दूँ, किसको ये नहीं दूँ, ये मेरी स्वतंत्रता हो। तो इस स्वतंत्रता को क्या करें? सुरक्षित करने में, संरक्षित करने में मदद करेगा कौन? ऐसा अप्रोच। तो यहाँ पर ये थोड़ा गलत हो जाएगा, दैट आर होना चाहिए, दैट आएगा यहाँ पर, इसने गलत कर दिया, ये टाइप करके हटाया नहीं। That are required. He said that, उन्होंने कहा कि Free, fair, inclusive, accessible. अरे यार ये तो कबाड़ा ही कर दिया सारा, कबाड़ा ही कर दिया यार। अब यहाँ देखो, that free, fair, inclusive, accessible and inducement free election. Inducement का मतलब कि मतदाताओं को प्रेरित करते हैं कुछ ऑफर करके, तो इंड्यूसमेंट से फ्री प्लेटफॉर्म हो कि मैं आपको फ्री बिजली दूँगा, फ्री शराब दूँगा, फ्री ये करूँगा, ये सब क्या है? इंड्यूसमेंट है। तो इंड्यूसमेंट, फ्री इलेक्शन और एक्सेसिबल इलेक्शन का मतलब क्या है? जो सबके लिए अवेलेबल हो। और इंक्लूसिव माने जिसमें सभी लोगों को शामिल किया जाए, और फेयर का मतलब जिसमें कोई धांधली न हो, और फ्री का मतलब किसी को रोका ना जाए वोट डालने से। ऐसे इलेक्शंस। आ, अब बोलो क्या होगा? ऑफ डेमोक्रेसी, ये सारा कबाड़ा कर दिया है, बेहुदा जो है सब बेकार कर दिया है, पता नहीं क्या लिखा है। आ, देखो अब यहाँ पर डिटर्मिनर है ना, डिटर्मिनर है, रुक जाओ। तो डिटर्मिनर के जगह क्या आएगा यहाँ पर? Noun. Of democratic polity were a pre condition to peace and development dividends. These threshold concept he said, रुक जाओ पहले दसवां करते हैं। He said the understanding, साला पूरा गड़बड़ कर दिया है, छोड़ो चलो ठीक है, गड़बड़ कर दिया है सब, क्या पढ़ा है, चलो ठीक है, दैट्स इट, मूड खराब कर दिया। उसको बोलो यार नाइन टेन गलत कर दिया है, एट नाइन टेन तीन गलत कर दिया है, ऐसा थोड़ा नहीं, पूछ लेना चाहिए मैडम, और उनको फोन करके बताओ गलत है, दोनों को बोलो गलत।
चलिए अब ग्रामर। आज आपको ये तो हो गया था यार, आगे बढ़ो। अंटिल की जगह ये हो गया था ना, पीछे वाला हो गया था। द ट्रेन अराइव बताया तो था कल। ये क्या है? टाइम। तो यहां पर क्या होगा? Until. Until the train arrive, जब तक ट्रेन आ नहीं गई उतने समय तक मैं फोन पे बात करते रहा। तो यहां टाइम को कर रहा है, तो यहां अंटिल आता या अनलेस? अंटिल। अब अंटिल की जगह टिल का यूज करने से जरा देखो, अंटिल के जगह टिल आने से सेंटेंस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है, यानी टिल द ट्रेन अराइव। अब जरा देखो अर्थ, जब तक ट्रेन आई, यानी जितने समय में ट्रेन आई उतने समय में मैं फोन पे बात करता रहा, ये भी सही है। और अंटिल लगा के देखो कि जब तक ट्रेन नहीं आई तब तक मैं फोन पे बात करता रहा। और टिल लगाओ, जब तक ट्रेन आई तब तक मैं फोन पर बात करता रहा। तो इस लड़के से मैं बता रहा हूं कि टिल और अंटिल दोनों ही सही है। अब इस जी इतने दिन के बाद अगर मान लो ये अगर दोनों ऑप्शन में पूछूं आपसे कि टिल और अंटिल में दोनों आ जाए, दोनों सही है, तो किसको प्रीफर करोगे? अंटिल फोर स्टार और टिल क्या है? Two star. Until four star और टिल टू स्टार, बस। You change your attitude, no one will, no one will be your friend. अब यहां बताओ क्या आएगा? You change your attitude, no one will be, पहले इसका अर्थ समझो, नो वन का मतलब कोई नहीं, will be का मतलब होगा योर फ्रेंड। पहले यहां मदर वर्ब के पास आओ, कोई नहीं तुम्हारा फ्रेंड होगा, कोई नहीं तुम्हारा फ्रेंड होगा, कोई नहीं तुम्हारा फ्रेंड होगा। क्वेश्चन पूछो वाई, क्यों? कह रहा है कि यदि तू यदि तू अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करेगा, वही आ रहा है ना कि यदि तू अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करेगा तो तुम्हारा कोई फ्रेंड नहीं बनेगा। और फिर पूछो कब तक नहीं बनेगा? जब तक एटीट्यूड नहीं चेंज करोगे। यानी इसमें इफ नॉट भी है और अंटिल भी है। तो इफ नॉट और अंटिल दोनों का अगर सेंस दिया हो तो किसको प्रिफर करेंगे? अनलेस को। यहाँ पर टाइम भी है और क्या है, कंडीशनैलिटी भी है, यानी यदि का भी सेंस है, इफ नॉट का भी सेंस है और अंटिल का भी सेंस है। ये सेंटेंस जरा ऐसे देखो कृष्णन जी, देखिए, if you don't change, if you don't change your क्या है, एटीट्यूड, और फिर कह रहा है अंटिल एंड, एंड लगा दो, एंड अंटिल यू क्या होगा, don't change your attitude. Attitude का मतलब नजरिया। No one will be your friend, no one will be your friend. यहां ध्यान दो, कोई तुम्हारा फ्रेंड नहीं होगा, कोई ध्यान नहीं दे रहा है यदि तुम अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करोगे और जब तक तुम अपना एटीट्यूड चेंज नहीं करोगे। तो ये बताओ कि बोलते समय ये दोनों बोलोगे तो सेंटेंस अननेसेसरीली बहुत लंबा और कम जटिल हो जाएगा। इसीलिए क्या हुआ कि इसको बोलते हैं इफ नॉट तो क्या है, अनलेस है, और ये क्या है, अंटिल है। तो इन दोनों के जगह क्या कर दें, अंटिल एंड इफ और नॉट को हटा दो, तो यहां पर क्या हो जाएगा, इफ नॉट के जगह क्या कर दिया, अन और अंटिल, दोनों को लिख दिया। एक ही सेंटेंस में दोनों को लिख दो, unless until and unless, until and unless, ऐसे अंटिल एंड अनलेस, ऐसे दोनों ही आ गया। अब क्या है कि मॉडर्न इंग्लिश में अंटिल और अनलेस की भी लिखने की जरूरत नहीं है, सिर्फ क्या लिख दो, अनलेस लिख। तो यहां पर कंडीशनलिटी भी है, इफ नॉट का भी सेंस है और अंटिल का भी सेंस है। ऐसे में अगर मैं अनलेस लिख दूं तो उसमें अंटिल का सेंस भी आ जाता है। तो इस तरह अंटिल और अनलेस के बीच में डिफरेंस है। तो यहां ऑप्शन अंटिल और अनलेस दोनों हैं, तो मैं अगर अनलेस लिख दूंगा तो उसमें अंटिल का भी सेंस क्या है, आ जाएगा। तो मैं किसको प्रीफर कर रहा हूं?
यहाँ पर टाइम प्लस कंडीशनलिटी। जो पुराने स्टूडेंट आए हैं वो लोग वहाँ वीआईपीएम से चाहे तो अभी जो नई बुक है जिनके पास नहीं है वो वहाँ पर खरीद सकते हैं, जो भी उसका चार्जेज हो वो दे करके वो ले सकते हैं। You improve your communication skills, ये स्किल्स है। You will not get a good job, you will not get a good job, you will not get a job. पहले यहाँ आओ, यहाँ समझना है ना, तो यहाँ mother verb, father subject, mother verb. तुम्हें अच्छी जॉब नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, नहीं मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी, क्यों नहीं मिलेगी? तो कह रहा है कि यदि तुम इंप्रूव नहीं करोगे, और कब तक नहीं मिलेगी? जब तक नहीं करोगे। ये लड़का नहीं समझ रहा, एक लड़का सिर्फ पूछ रहा कब तक नहीं, अरे टाइम भी हो सकता है लेकिन इफ भी तो हो रहा है ना, if you not, तो if not का भी सेंस है और अंटिल का भी सेंस है। पीछे कौन बोल रहा है? If not का भी सेंस है और अंटिल का भी सेंस है, दोनों सेंस है ना। तो ऐसे में अंटिल को एक्सेप्ट करूँ या अनलेस को एक्सेप्ट करूँ? Unless. Unless you improve your communication skills you will not get a good job. Clear है क्या? तो ये देखना है कि जब भी अंटिल और अनलेस आए तो पहले यहाँ पर इफ लिखो। टाइम तो क्या है कि अनलेस लिखोगे तो अंटिल तो आ ही जाएगा अपने आप। तो पहले देखो कि यहाँ if not का सेंस आ रहा है क्या। यदि तुम अपना कम्युनिकेशन स्किल इंप्रूव नहीं करोगे तो सही आ गया ना if not, तो समझ लेना कि अनलेस तो पक्का है, अंटिल अगर अनलेस लिख देता हूँ तो अंटिल भी उसमें आ जाता है। लेकिन कुछ लड़के सिर्फ टाइम को सोचकर, टाइम पहले मत ट्राई करो, पहले क्या ट्राई, ट्राई करना, if not. अगर if not लिख कर देख लो, अगर if not का सेंस आ रहा है तो फट से क्या लगा दो, अनलेस, क्योंकि अनलेस अंटिल को अपने अंदर इंक्लूड कर लेता है। तो पहले टाइम ट्राई करेंगे या पहले if not try करेंगे? If not try करके अनलेस अगर आ रहा है तो फिर अनलेस को ही लिखो, उसको मत लिखो। I get a job my brother, पहले इधर देखो, my brother will support me, मेरा भाई मेरे को सपोर्ट करेगा, सपोर्ट करेगा। यहाँ क्यों या कब तक? बोल बोल, अरे यार एक साल दो साल तक सपोर्ट करेगा, जिंदगी भर का ठेका थोड़ा नहीं ले रखा है। एक साल दो साल, तो ये कुछ समय के लिए सपोर्ट करेगा या इफ लगाओगे? इफ नहीं आ सकता यहाँ पर। यहाँ पर यह है कि जब तक मेरी जॉब नहीं लगेगी मेरे शिवन जी, तब तक मेरा भाई सपोर्ट कर देगा। कुछ समय की बात है, ये इफ की बात नहीं है। यहाँ अनलेस एकदम गलत है। क्या आएगा? अंटिल। अगर अनलेस लगा दिया यहाँ पर, unless I get a job, तो गलत लगेगा, खुद ही गलत लग रहा है। यहाँ पर किसको है? जब तक नहीं, मेरी जॉब जब तक नहीं लगेगी तब तक भाई सपोर्ट करेगा, सिर्फ अंटिल आएगा यहाँ पर। इसका मतलब है कि ये डिसीजन लेने के लिए इंग्लिश में बहुत तगड़ा होने की जरूरत नहीं है, कॉमन सेंस, लाइफ का कॉमन सेंस देखना है। लाइफ का कॉमन सेंस देखने से आपको समझ में आ जाएगा। आज अंटिल और अनलेस की कहानी ये होगी। Until you do not achieve your target, यहाँ पर अब देखना, ये बहुत आता है, ये तुम समझो इस लड़के से बता रहा हूँ। अन का मतलब क्या होता है? नॉट, और यहाँ भी नॉट आ गया, तो डबल नॉट आने से ये क्या हो गया? गलत। यानी कि सीधे ये समझो अंटिल और अनलेस के साथ इस क्लॉज के अंदर नॉट का यूज नहीं होता है, तो यह डोंट गलत है। Until you achieve your target your boss will not promote you, ठीक है ना, तो ये रॉन्ग है। आगे देखो, you achieve your target your boss will not promote, यहाँ पे नॉट आ सकता है मदर वर्ब, लेकिन लोकल वर्ब के साथ नॉट मत लगाओ। अब यहाँ पर अंटिल या अनलेस क्या आएगा? इफ, पहले इफ लगा के देखा जाता है। यदि तुम टारगेट अचीव नहीं करोगे तो तुम्हारा बॉस प्रमोट नहीं करेगा, और कब तक नहीं करेगा? जब तक कि पहले इफ नॉट लगा के देखो, इफ नॉट आ रहा है ना, तो जब हम अनलेस लगा देंगे तो अनलेस में अंटिल का भी मीनिंग आ जाता है। तो यहाँ पर किसको प्रीफर करोगे? Unless. Unless you achieve your target your boss will not promote you. यदि तुम टारगेट अचीव नहीं करोगे तो तुम्हारा बॉस अचीव नहीं करेगा, और जब तक नहीं करोगे, दोनों सेंस आ रहा है, यदि का भी सेंस और जब तक। तो अनलेस पहले इफ के लिए ट्राई करो, इफ नॉट आ रहा है ना, अनलेस लगा के फ्री हो जाओ।
लेकिन ब्रदर वाले में इफ नॉट नहीं आ रहा था, ट्रेन वाले में भी इफ नॉट नहीं आ रहा था, क्या आ रहा था? अंटिल। तो वहाँ पे अंटिल लगाया ब्रदर वाले में और ट्रेन वाले में। लेकिन यहाँ पर देख लो इफ नॉट नहीं आ रहा है क्या? If you not achieve your target, यदि तुम अपना टारगेट अचीव नहीं करोगे तो तुम्हारा भाई सपोर्ट नहीं करेगा, अरे तुम्हारा बॉस तुम्हें प्रमोट नहीं करेगा। तो यहाँ पर अनलेस लगाओ। तो पहले टाइम को मत देखो, पहले किसको देखो? इफ नॉट को देखो, क्योंकि इफ नॉट का मतलब क्या होता है? अनलेस, और अनलेस में टाइम भी ऑटोमेटिकली आ जाता है, इसलिए टाइम देखोगे तो गलत हो जाएगा, सब लगेगा सारे सही है। अगर पहले टाइम ट्राई करोगे ना तो लगेगा सब में अंटिल ही आएगा। यहाँ पर यार साफ साफ इतनी बार, तीन बार लिख रहा हूँ, कह रहा है कि यदि तुम टारगेट अचीव नहीं करेगा तो तेरे बॉस तेरे को प्रमोट नहीं करेगा। और इसमें यह भी भावना आ रही है कि जब तक टारगेट अचीव नहीं करेगा तब तक प्रमोट नहीं करेगा। तो पहले इफ नॉट की भावना क्लियर हो गई ना, तो अनलेस लिख दो। बार बार बता रहा हूँ कि अनलेस के अंदर अंटिल भी शामिल है, टाइम भी शामिल हो जाता है। इट रेन्स, टेम्परेचर नहीं गिरेगा। अब बताओ अंटिल या अनलेस, अंटिल या अनलेस, अंटिल या अनलेस। चलो इसमें अपना ओपिनियन दो। अंटिल वाले हाथ उठाएँ, अनलेस वाले हाथ उठाएँ। ठीक है, इन्होंने लगा दिया कि यदि इफ इट नॉट रेन, यदि बारिश नहीं होगी तो टेम्परेचर नहीं गिरेगा। और मैं कह रहा हूँ कि ये कब हम बोलते हैं, अरे यार तीन चार दिन से गर्मी हो रही है, तो बोलेंगे जब तक बारिश नहीं होएगी तब तक ये गर्मी चलेगी। ये प्रैक्टिकल लाइफ से जोड़ना था। जब तक बारिश नहीं होगी, बारिश नहीं, अगर बर्फबारी हो जाए तो, तो भी टेम्परेचर गिर सकता है। तो यहाँ पर गर्मी लग रही है, एक हफ्ते हो गए और कह रहा है यार बहुत गर्मी लग रही है आजकल, तो पता नहीं गर्मी से राहत कब मिलेगी। कह रहा है कि जब तक बारिश नहीं होगी तब तक टेम्परेचर नहीं गिरेगा। यहाँ समय की बात है या शर्त की बात है? बोलो, कितने समय तक ये जारी रहेगी गर्मी, उसको ध्यान में रखकर ये बात कही जा रही है। तो मैं किसको लगाऊँ? अंटिल को। हालाँकि किसी ने अनलेस लगा रहे थे ढेर वाले, अनलेस ऐसे इफ नॉट लगा के देखोगे तो वो तो सही हो जाएगा, लेकिन इसको जरा समझो यार, व्यवहारिक जीवन से जोड़ो यार।
बार बार कह रहा हूँ कि जुलाई अगस्त में कभी कभी उमस नहीं होती है क्या? और उमस बहुत लंबी चल रही है। कह रहा है कि ये उमस कब तक चलेगी? तो कह रहा है कि जब तक बारिश नहीं होगी तब तक ये उमस कम नहीं होगी, ये टेम्परेचर कम नहीं होगा, ये कह रहा है। रियल लाइफ से जोड़ ही नहीं रहे हो। अगर ऐसे मैथमेटिकली देखोगे तो इफ नॉट भी सही आ रहा है। इफ नॉट लगाओ, यदि बारिश नहीं होगी तो टेम्परेचर नहीं गिरेगा। अगर बारिश नहीं होगी तो भी टेम्परेचर गिर जाएगा। क्यों? नवंबर दिसंबर का महीना आ जाएगा तो बिना बारिश के भी टेम्परेचर गिर जाएगा। इसका मतलब है कि यहाँ शर्त नहीं, समय की बात है। जुलाई अगस्त के महीने में उमस है, उसको ध्यान में रखकर कहा गया होगा। इसलिए मैं किसको प्रीफर कर रहा हूँ? अंटिल को। अंटिल को लगा। ये थोड़ा ब्रैकेट में लिख लेते, ये टेम्परेरी वेदर कंडीशन, ये क्या है? Weather temporary, tem, temporary weather condition पे बात हो रही है, टाइम के लिए हो रहा है, टेम्परेरी वेदर कंडीशन के लिए बात हो रही है, इसलिए अंटिल को लगा रहे हैं। टेम्परेरी, स्पेलिंग सही लिख दूँ, temporary, temporary weather condition. Temperature गिरने का शर्त बारिश नहीं है, क्योंकि टेम्परेचर गिरता है क्लाइमेट बदलने पर भी। तो यहाँ पर ये शर्त के रूप में नहीं है, ये कह रहा है कि जितने दिन तक बारिश नहीं होगी उतने दिन तक उमस रहेगी। ये बस बात, उमस को ध्यान में रखा है। चलो आगे बताओ। He says sorry I will not, यहाँ पर आओ, मैं बात नहीं करूँगा, बात नहीं करूँगा, फिर वही अब फंस जा रहे हो। वो तो ठीक है, कब तक? यहाँ इफ लगा के देखो, यदि वो सॉरी तो मैं उससे बात नहीं करूँगा और तब तक नहीं करूँगा जब तक नहीं गए। अर्थात ये शर्त है सॉरी का, और ये शर्त के साथ समय भी जुड़ा हुआ है। तो जो अनलेस होता है इसमें टाइम भी जुड़ा होता है और शर्त भी जुड़ी होती है। तो तुम थोड़ा ये ध्यान रखो कि पहले यहाँ पर ये शर्त ही तो कह रहा है ना, क्या शर्त रख रहा है?
कि वो सॉरी बोले। क्या शर्त रख रहा है? सॉरी बोले। और तो इसलिए मैं अंटिल को प्रीफर करूँगा या अनलेस को? अनलेस ही से सॉरी होगा। ट्रांसलेशन करोगे ना तो जब तक जब तक आके फंस जाओगे। सीधे देखो कि बात करने का क्या है, ये शर्त है कि वो सॉरी बोले तो मैं बात करूँ। और जब तक टाइम भी इसमें है कि जब तक सॉरी नहीं करेगा, कहेगा तब तक बात नहीं करेगा। अनलेस के साथ नॉट का यूज आ गया, ये क्या है? गलत है, रॉन्ग है, तो ये do not हटा दो। Unless you make a mistake you will not learn. अब यहाँ अंटिल नहीं आएगा, अनलेस है। कह रहा है कि यदि आदमी गलती नहीं करेगा तो वो सीखेगा नहीं, और जब तक गलती नहीं करेगा तब तक नहीं सीखेगा। तो इसलिए अनलेस और अंटिल में कंफ्यूज मत हो। अनलेस में समय भी है, जब तक का भी सेंस है और इफ का भी सेंस है, इसलिए फंस जाते हो। ये देखना चाहिए कि गल-, यदि यहाँ पर if not लगाओ, यदि तुम गलती नहीं करोगे तो सीखोगे कैसे? यही तो है। और जब तक गलती नहीं करोगे तब तक सीखोगे नहीं। कोई आदमी ऐसा है जो बाइक चलाया और कभी गिरा ही नहीं? कोई है? एक बंदा है, एक दो हाथ उठाओ जिन्होंने बाइक चलाया और कभी गिरा नहीं। सीखते समय, सीखते समय नहीं गिरा, सीखने के समय जो नहीं गिरा बाइक चलाने के बाद। एक दो चार पाँच छह सात आठ नौ दस ग्यारह, ऐसे कौन कौन है जो बाइक चलाने के बाद गिरे भी थे सीखते समय? हाँ ठीक। Unless you make a mistake, ये राइट है। अब चलो, अब यहाँ चलो, पाकिस्तान, यहाँ पर थोड़ा ऐड कर लो stops. Pakistan stops sponsoring terrorism, India should not talk to it. अब बोलो यहाँ पर क्या है? अनलेस, अंटिल एंड अनलेस, दोनों ही सही है, क्योंकि कंडीशन भी है और समय भी है कि यदि पाकिस्तान नहीं रोकता है स्पॉन्सरिंग टेररिज्म, यानी आतंकवाद को स्पॉन्सर करना, जब तक पाकिस-, यदि पाकिस्तान नहीं रोकता है तो इंडिया को बात नहीं करना चाहिए। और कब तक नहीं करना चाहिए? जितने समय तक वो ऐसा ना करे। तो टाइम भी है लेकिन शर्त भी है। तो ये क्या है? अंटिल एंड अनलेस, ये टाइम है और ये क्या है? कंडीशन है। लेकिन मैं बार-बार ये कह रहा हूँ कि आजकल मॉडर्न इंग्लिश में टाइम एंड अनलेस के जगह अनलेस, अंटिल एंड अनलेस के जगह अनलेस लिखने से ही काम चल जाता है। लेकिन अगर दोनों आया है तो ये प्रॉपर तो यही है, फाइव स्टार और ये क्या है? Two star.
अरे उन लोग को बता दिए फोन करके, मैडम को कि नरेश जी को, दोनों को, ठीक। क्या है? Some special cases, should versus if. इस लड़के को बोलो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, थोड़ा एक बार जागना चाहिए इस लड़के को। It rain the match will be cancelled. कह रहा है कि यदि बारिश हो गई तो मैच कैंसिल हो जाएगा। यहां पर क्या आना चाहिए था? इफ। क्या आना चाहिए था? गलत है, क्योंकि मनुष्य जीवन तो मिल गया लेकिन it singular है, यहां पर क्या आना चाहिए था? एस आना चाहिए। अगर इफ तो कंजंक्शन है, it local subject है, थर्ड पर्सन सिंगुलर है, इसलिए यहां पर क्या आएगा? एस आएगा। लेकिन क्या यहां एस आया है? इसी से समझ लो कि अब यहां पर क्या आएगा? शुड। अब बताता हूं, हम कंडीशनल सेंटेंस पढ़ रहे हैं ना, तो ढेर सारी जगहों पर कंडीशनल क्लॉज में इफ के जगह पर हेल्पिंग वर्ब आकर उस इस स्टेटमेंट को और ज्यादा पावरफुल बना देती है। फिर से बोलो, क्या बोला? कंडीशनल क्लॉज में इफ के जगह हेल्पिंग वर्ब आ करके उसको और ज्यादा स्ट्रांग बना देती है। तो यहां पर शुड का मतलब चाहिए नहीं है, शुड का मतलब यहां है अनप्लेजेंट पॉसिबिलिटी, और शुड का मतलब यहां इफ का भी सेंस है। ऐसे इसको कैसे बोलते हैं मैं बताऊं? मान लो यदि बारिश होगी, यदि बारिश हो गई तो मैच तो कैंसिल ही हो जाएगा, ये भावना है। यदि बारिश हो गई तो शुड it rain. तो लिख लो, ये बहुत बड़ा रूल है कि कंडीशनल क्लॉज में इफ के जगह पर हेल्पिंग वर्ब के आने से सेंटेंस और ज्यादा स्ट्रांग बन जाता है। और रुक जाओ, एक चीज और देखो, अरे एक बार तो देखो यार, ये सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब कब आता था? सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब इंटरोगेटिव में क्रुकेड अंकल, या और याद करो नालायक बच्चा, नालायक बच्चे की कहानी हुई थी, इन्वर्जन हुआ था, तो वहां भी सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आया था। पूरे इंग्लिश में सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब एक तो क्रुकेड अंकल के कारण आता था इंटरोगेटिव में, दूसरा नालायक बच्चे के कारण आया था, और आज तीसरा केस देख रहे हैं जहां पर सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब if को हटा करके और ज्यादा कंडीशनल सेंटेंस को पावरफुल बना रहा है।
और ज्यादा कंडीशनल सेंटेंस को क्या बना रहा है? पावरफुल बना रहा है, और ज्यादा पावरफुल बना रहा है। तो इफ की जगह शुड का यूज अनप्लेजेंट फ्यूचर कंडीशनलिटी को एम्फेसाइज करता है। अब चलो यहां पर शुड आएगा या इफ आएगा? अब यहां एस आ गया, एस को अंडरलाइन कर लो, तो अब यहां पर शुड नहीं इफ आएगा। ये एक क्वेश्चन आ सकता है, तो इसलिए बहुत ही अच्छी तरह से इसको पढ़ लिया जाए तो आपके जीवन में धन्यता आएगी। आगे देखो, इसी तरह इमेजिनरी वाले में भी ऐसे ही होता है। मेरे जी आप तो भूल ही गए, ये याद करो, इफ इधर देखो, बात मत करो, if I were you, यदि मैं तुम होता तो मैं खुश फील करता। अब इसी को ज्यादा पावरफुल बनाने के लिए वर जो है आई से पहले आ गया, were I you I would feel happy. तो ये थ्री स्टार और ये वन स्टार दोनों सही है, लेकिन ये ज्यादा पावरफुल है। और इसका मतलब इफ भी है, इसका मतलब क्या है? इफ भी है, इफ से भी ज्यादा पावरफुल होता है। तो ये अजीब बात है ना। उसी तरह मेरे जी, अब यहां पर देखिए क्या है, were I a bird I would fly. ये प्रेजेंट की हाइपोथेटिकल यानी इमेजिनरी कंडीशन है, प्रेजेंट की इमेजिनरी है। यदि मैं हो जाए, अब तो फर्क क्या है, ये जो है if I were a bird बोलोगे, if I were a bird, ये कोई ध्यान ही नहीं देता है कि मैं कितना सही, इसका मतलब है नॉर्मल टोन, यदि मैं चिड़िया होता तो उड़ता। और ये जो है एम्फे, अगर मैं चिड़िया हो जाता तो मैं तो उड़ता, जोर दे के बोल रहा है तो ही भी, यदि मैं चिड़िया होता तो मैं तो उड़ता, ये भावना है इसमें। यहां भी वही है, इसमें यदि मैं तुम होता तो खुश फील था, अगर मैं तेरी जगह होता ना भाई तो मैं तो खूब खुश होके डांस करता, ये है भावना। अब ये हिंदी में तो ऐसा होता है तो इनको क्योंकि मदर टंग है वहां सवाल नहीं पूछते, या पूछते ये क्यों ये क्यों, अरे फीलिंग तो कर। यदि मैं तू होता, यानी मैं अगर तुम होता तो मैं तो खुश होता, स्टैटिस्टिकल ऑफिसर बन गया, अब क्या चाहिए, जैसो बन गया, रिजल्ट आया है ना, चल तेरा हुआ है क्या, सनी हुआ है तेरा, अब ये ग्रेजुएशन कर रहा है अभी।
जिनके ग्रेजुएशन अभी चल रहे हैं, first year, second year, third year चल रहा हो, सभी एक साथ हाथ उठा दें। ओके। जिनका ग्रेजुएशन खत्म हो गया वो लोग हाथ उठाएँ। फिफ्टी फिफ्टी या फिफ्टी फाइव फोर्टी फाइव है। अंडर ग्रेजुएट लगभग आधे हैं और ग्रेजुएट लगभग आधे हैं। क्या कर रहा है रे, क्लास में बैठा है तो भूल जाता है क्या? तभी तो बेइज्जती फील होने लगती है। हम्म? आदमी को अगर इज्जत चाहिए तो इज्जत अर्न करनी पड़ती है अपने बिहेवियर के द्वारा। तो अगर तू इज्जत चाहता है तो अर्न कर बिहेवियर। अब देखना, he have money, he would have a house of his own. ये भी प्रेजेंट हाइपोथेटिकल है, ये भी क्या है, प्रेजेंट हाइपोथेटिकल है। अब बताओ क्या होगा, क्या होगा बताओ, इफ या डिड। पहले समझाता हूँ, ये सेंटेंस समझो। इफ ही हैड मनी, क्या ये पास्ट सिंपल की तरह है या पास्ट परफेक्ट की तरह? पास्ट, पास्ट ऑब्जेक्ट है, सिंपल की तरह है, पास्ट सिंपल की तरह है। और यहाँ पर ये भी वुड क्या सिंपल है, ये भी क्योंकि आगे हाउस है। तो इसका मतलब इसलिए है कि ये प्रेजेंट जब हाइपोथेटिकल होता है तो पास्ट सिंपल की तरह होता है, और पास्ट हाइपोथेटिकल है तो पास्ट परफेक्ट की तरह। भूल गए क्या? अगर प्रेजेंट की हाइपोथेसिस होती है तो पास्ट सिंपल की तरह, और अगर पास्ट का हाइपोथेसिस मतलब पास्ट की कल्पना है तो पास्ट परफेक्ट की तरह। तो यहाँ प्रेजेंट की कल्पना है कि यदि आज मेरे पास पैसा होता आज, तो आज मेरा अपना मकान होता। ये प्रेजेंट की कल्पना है, प्रेजेंट की कल्पना। मैं तुम क्यों गुस्सा हो रहा हूँ कि यहाँ पर इफ ही हैड है, अगर मान लो इसको ताकतवर बना रहा है, बोला यार किराया क्यों देता है पच्चीस हजार रुपए, तो क्या करता, अगर आज मेरे पास पैसा होता ना तो मेरे भी मकान होते। सुना क्या आंटी, सुना क्या तूने, बड़ा ऐसे दूध काटती हो, झगड़ा कर रहा है, जोर दे के कह रहा है। तो अब इस इफ को पावरफुल बनाने के लिए यहाँ से हेल्पिंग वर्ब इधर आएगी, तो ये पास्ट सिंपल है, तो इसकी हेल्पिंग वर्ब क्या हो जाएगी, डिड। अब जब डिड आ जाएगी तो यहाँ पर क्या जाएगा, है। तो did he have money, he would have a house of, माने का, हिज माने उसका, ओन माने अपना, उसका खुद का, हिंदी में भी ऐसे ही बोलते हैं, उसका खुद का, ऑफ हिज ओन।
तो यहाँ इफ़ नहीं आएगा, क्या आएगा? डिड आएगा। मेरे स्टूडेंट जी, यही सब आप लोगों को अब देखनी है। अब मेरे स्टूडेंट जी बताइए, यहाँ पर हैड आ गया वर्ब की सेकंड फॉर्म, तो अब डिड आएगा क्या? अब इफ़ आ जाएगा। और याद रखिएगा ये परफेक्ट नहीं है, ये क्या है? पास्ट सिंपल की तरह, मतलब प्रेजेंट की इमेजिनरी में एक बार नारा लगा दो, प्रेजेंट की इमेजिनरी हो तो पास्ट सिंपल, और पास्ट की इमेजिनरी हो तो पास्ट परफेक्ट। बस आराम से, आराम से, आराम से, नहीं तो आवाज धीमी हो जाएगी तेरी। अब देखना पास्ट हाइपोथेटिकल। चलिए मेरे स्टूडेंट जी अब बताइए, इफ लगाऊं या हैड लगाऊं? इफ लगाऊं या हैड लगाऊं? जो स्मार्ट बंदे हैं वो जानते ही ये थर्ड फॉर्म है, तो फिर इफ नहीं, इफ नहीं हैड आएगा। अब यहाँ हैड if का भी काम कर रहा, बल्कि इफ से ज्यादा पावरफुल। यानी तीन ऐसी सिचुएशन थी, एक तो क्रुकड अंकल इंट्रोगेटिव में सब्जेक्ट से पहले हेल्पिंग वर्ब आता था, फिर नालायक बच्चे वाले केस में आया था, इन्वर्जन करा रहे थे, और आज जो है इफ को ताकतवर बनाने के लिए इधर आ रहा है। तीन ही बार ऐसा होता है पूरे इंग्लिश में। तो हैड ही स्टोलन द, अब पास्ट किया देखो पास्ट परफेक्ट की तरह हो गया ना, और यहाँ वुड है, ये भी पास्ट परफेक्ट था, लेकिन मॉडल के बाद हैड का यूज नहीं हो सकता था, तो वुड हैव के बाद वर्ब की थर्ड फॉर्म। ये पास्ट की कल्पना है। तो जरा बोलो इसका मतलब क्या है? यदि वो, यदि वो घड़ी चुराया होता ना, तो उस घड़ी को सूटकेस में रखा होता। ये पास्ट की घटना है, प्रेजेंट की घटना नहीं है, पास्ट हाइपोथेटिकल है। अब देखना, हम्म, क्या बोलो? अरे बेहुदा, अरे हाँ हाँ, इफ गलत है, इफ गलत है, इफ गलत है, इफ गलत है। अरे ये भी नहीं समझ रहा कि थर्ड फॉर्म है, तो यहाँ पर हेड तो आना जरूरी ना। अगर इफ लगाओगे मेरे स्टूडेंट जी, अगर यहाँ इफ लगाओगे तो हेड यहाँ है, अब सही हो गया। He would have hidden it. अब देखना यहाँ पर if he had stolen the watch और हैड ही, और ये तो गलती से ये हटा दो, हैड हटा दो, हैड हटा दो, हैड, ये हैड हटाओ, had he stolen the watch, और एक है if he had stolen the watch, दोनों सही है। लेकिन मेरे स्टूडेंट जी इसको ज्यादा स्टार क्यों दे रहा है? क्योंकि स्ट्रांग है। पहले ना एसएससी ऐसा क्वेश्चन पूछता था टीसीएस से पहले, जब टीसीएस टेक ओवर किया उससे पहले जब एसएससी खुद बनाता था तो ऐसे, अरे बड़ा जटिल, मतलब उस समय 150-60 पाना बड़ा मुश्किल होता। मैंने ऐसे चैलेंज किया था कि जो लड़का 160 प्लस पाएगा उसको क्या दूँगा, आई सेवन, उस समय आई सेवन था, आई सेवन दूँगा। और भैया जो है दो लड़के आए जिनको मिला। और आज अगर मैं 160 प्लस कर दूँ तो खुद को भी बेच दूँ तो भी मोबाइल सबको दे नहीं पाऊं, क्योंकि ढेर सारे पा जाएँगे। तो टीसीएस जब से आया, खैर अब तो सारा मामला ही खत्म हो गया, अब तो पैटर्न ही बदल गया। देखो मैं बार-बार इसको कहता हूं, आज फिर दोहरा रहा हूं कि सतर्क ये क्लास में क्यों अपने सीनियर्स को, सीनियर स्टूडेंट को क्यों फ्री बुला रहा हूं, क्योंकि वो पुराने पैटर्न के तरह से पढ़े थे, उनको इस नए पैटर्न यानी वोकेबलरी और ये पैसेज ओरिएंटेड, मतलब न्यूज़पेपर ओरिएंटेड, क्योंकि 3 से 4 पैसेज तो वही आएँगे, एक क्वेश्चन 3 नंबर का आएगा, तो अगर 20 भी आते हैं तो 60 नंबर होते हैं, और क्लोज टेस्ट और पैसेज मिला के हो सकता है 5 मतलब 25 क्वेश्चन आ जाए। 20 क्वेश्चन में से बाकी सब आएगा, 2 वन वर्ड, 2 एक्टिव पैसिव, 2 डायरेक्ट इनडायरेक्ट, एक एक दो दो, ऐसे प्रसाद बांट दिया। इसलिए अगर हमारा कंप्रिहेंशन नहीं रहेगा ना तो छूट जाएगा, एक पैसेज या दो पैसेज छूट जाएगा, और उस जल्दी में अगर पूरा अटेम्प्ट करने की कोशिश की है तो नेगेटिव होकर और भी रसातल हो जाएगा। इसलिए मैं चाह रहा हूं कि प्री में तो वोकेबुलरी यही है और थोड़ा ग्रामर भी, और मेंस में भी ये काम आ जाएगा। अभी से जब इनका चलाने लगूँगा, चलाते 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 इनका जो है अच्छा जो है एक रिदम आ जाएगा। तो मार्च में जब मेंस होगा तब तक आपकी सिचुएशन, आपकी कंडीशन बहुत बेहतर हो जाएगी। समझ में आया? ऐसा मनुष्य जीवन प्राप्त करने के लिए। अब आ जाऊँ उस पे, वोकैब थोड़ा ही है, चलो चलो। Bajrang Punia would have won the gold medal. Bajrang Punia gold medal past का इमेजिनरी रिजल्ट है, तो सोचो ना, पास्ट का इमेजिनरी रिजल्ट लो तो बजरंग पूनिया गोल्ड मेडल जीत, जीत, जीत गया होता या जीत जाता, पास्ट की इमेजिनरी रिजल्ट है। अब यदि वो घायल नहीं हुआ होता तो क्या जाएगा? इफ वाले हाथ उठाओ, नहीं, बीन आया है तो क्या जाएगा? हेड। हेड दोनों काम कर रहा है, इफ का भी और हेल्पिंग वर्ब का भी। Had he not been injured. तो एक क्वेश्चन, एक तो शुड वाला ध्यान रखना, should you, should my father come please call me, क्या मतलब? यदि पापा आ जाएँ तो मेरे को फोन कर देना।
I would have helped you, ये इमेजिनरी रिजल्ट करो, मैं पास में इमेजिनरी रिजल्ट बनाओ, मैं तुम्हारी मदद करता या कर दिया होता। If you inform या हैड you inform, ये तो वैसे ही गलत है, हैड you inform past का imaginary. I would have helped you if you had inform, I would have helped you. अब देखो यहाँ हैड ही क्या बन गया, इफ, दोनों सही है, ये थ्री स्टार ये वन स्टार। अरे वही यार, हैड को बाद में हैड, हैड if है। एड कंडीशनल सेंटेंस को पीछे कर देने से कोई फर्क नहीं पड़ता, ये ध्यान रखना, पीछे करने से कोई फर्क नहीं पड़ेगा। एडवर्ब अब, अब देखना, बट फॉर ये बड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा एक बार तो ध्यान लो। कोच के गाइडेंस के बिना, तो इस लड़के को मैं बता रहा हूं के बिना की इंग्लिश क्या होती है, विदाउट। तो इसको प्रेपोजिशन के नोटबुक में लिख लीजिए मेरे जी, बट फॉर का मतलब है विदाउट, ये प्रेपोजिशन है मेरे जी, लिख लीजिए, ये प्रेपोजिशन है और इसका मतलब है विदाउट, के बिना, के बिना। हेलो हेलो हेलो, देखो लड़के अभी चलो, बट फॉर का मतलब क्या है, विदाउट, के बिना। अब देखो मैं क्यों गुस्सा हो रहा हूं तुम्हारे ऊपर। कोचेज माने कोच का गाइडेंस या ऑब्जेक्ट है, यहां क्या चाहिए, प्रेपोजिशन। तो बट फॉर भी आ रहा है और विदाउट भी आ रहा है, और दोनों का मीनिंग क्या है, सेम है। तो कोच के गाइडेंस के बिना, अब इमेजिनरी रिजल्ट लाओ, I would not have won the medal, मैं मेडल जीत नहीं पाता, मैं मेडल जीत नहीं पाता। अब मैं तुम पर क्यों गुस्सा रहा हूं, देखो कि हाँ दोनों सही है, लेकिन नीरज चोपड़ा अपने मेडल का श्रेय किसको देना चाह रहा है, कोच के गाइडेंस को देना चाह रहा है। इसलिए ऐसे में बट फॉर को हम ज्यादा प्रिफर करेंगे, क्योंकि हिंदी में हम के बिना एक ही प्रेपोजिशन हमारे पास है, के बिना। लेकिन अंग्रेजों को विदाउट और बट फॉर में यह फर्क है कि श्रेय देने के लिए विदाउट के सेंस में किसका यूज हो रहा है, बट फॉर, बस के बिना।
बट फॉर क्या है मेरे भाइयों बता दो, प्रेपोजिशन है। गाइडेंस क्या है? ऑब्जेक्ट। ये है डिटर्मिनर, किसका? गाइडेंस। और ये कोच का पर्सनल डिटर्मिनर है, कोच का पर्सनल डिटर्मिनर है ये, और ये गाइडेंस का डिटर्मिनर है। अब देखना पास्ट हाइपोथेटिकल कंडीशनल में would have plus verb third को माइल्ड वे में एक्सप्रेस करने के लिए could have verb third. मैं तुम्हें बताया था लेकिन भूल गए। Could have plus verb third को बताया था पास्ट इमेजिनरी एबिलिटी, क्या बोला था? और would have plus verb third को क्या बोला है? पास्ट इमेजिनरी रिजल्ट। जरा लिख लो, पास्ट इमेजिनरी रिजल्ट, और ये है could have plus verb की थर्ड, पास्ट इमेजिनरी क्या है? एबिलिटी। एबिलिटी या चांस भी, एबिलिटी या चांस। चांस का मतलब होता है ना संभावना, चांस का मतलब क्या है? लेकिन यहाँ संभावना नहीं है, यहाँ तो सर्टेनिटी है, काल्पनिक है लेकिन क्या है? सर्टेनिटी है। और यहाँ पर चांस है। एबिलिटी या चांस दोनों के लिए could have plus verb third आता है, एबिलिटी या चांस भाई दोनों के लिए आता है। और ये क्या है? Would have plus verb third certainty, निश्चितता है। ये भी पर रिजल्ट इमेजिनरी है लेकिन इमेजिनरी में सर्टेनिटी के साथ, और यहाँ चांस या एबिलिटी के लिए। अब ये क्या फर्क है देखो, अब मेरे स्टूडेंट जी देखिए please, if you had studied well you the exam. अब देखो जो टॉप करना होता है, अच्छी पढ़ाई करके आप पास तो हो सकते हो, लेकिन टॉप करने की गारंटी नहीं होती है, क्योंकि दूसरे स्टूडेंट के परफॉर्मेंस कैसा उसका हमें आइडिया नहीं है। इसलिए मैं इसको सर्टेनिटी के साथ, टॉप होने की बात को सर्टेनिटी के साथ या चांस, चांस, तो यहाँ एबिलिटी नहीं चांस, तो यहाँ could have plus verb third क्या है बताओ? चांस, और ये क्या है? सर्टेनिटी। मैं ये कह रहा हूँ कि मान लो तुम खूब पढ़ रहे हो, खूब पढ़ रहे हो, इंटेलिजेंट भी हो, लेकिन क्या पता कोई दूसरा स्टूडेंट उसकी बहुत अच्छी तैयारी हो, ये जब दूसरे के बारे में जानकारी नहीं है तो टॉप करने की बात जो है गारंटी के साथ नहीं कह सकते, इसलिए किसको प्रीफर कर रहा है? कुड को कर रहा है, ये ध्यान रखना। चांस, चांस, जहाँ सर्टेनिटी ना हो तो चांस के लिए क्या लगाओगे? कुड। यहाँ एबिलिटी नहीं, चांस है, बस। नमस्कार। कंडीशनल जितना बता दिया ये काफी है। अब वोकेबलरी पढ़ाने जा रहा हूं, बैठिए अभी। अरे यार भाई, अब वोकेबलरी पढ़ाऊँगा ना, आधे घंटे बताया है ना। कल मैं दावे के साथ कह रहा हूँ, कल अगर न्यूज़पेपर नहीं आया तो मैं यहाँ से कूद जाऊँगा। आज क्या है कि सारा सुबह वो क्या है कि मंडे को लड़ गए, सैटरडे को बहुत कम थे तो हमने सैटरडे को ऑर्डर दिया इतना ही लाना। अब स-, मंडे और ट्यूसडे को घर से आ गए थे, एटी परसेंट नाइन्टी परसेंट घर से आ गए, तो वो सुबह ही सारा खत्म हो गया। पचास सिर्फ बचे थे शाम के लिए, तो पचास में अगर एक, एक को देते तो बंदर बाड़ू मैं तो हमें तो लगते लड़ने, इसलिए ईशन जी आप प्लीज ध्यान नहीं दे रहे हो, आप प्लीज सुने हो ना, please word. Ishan ji please होता है ना, प्लीज बताइए प्लीज क्या होता है? कृपया, रिक्वेस्ट के लिए आता है ना, तो बस वही प्लीज क्या बन गया? प्लीड वर्ब बन गया। तो प्लीड प्लीज से ही बना है। प्लीड विद का मतलब है किसी जज या अधिकारी के पास जाकर प्लीड विद करते हैं तो उससे अनुरोध करना, अनुरोध करना रिक्वेस्ट है। ये लड़का नहीं समझ रहा है कि रिक्वेस्ट, अपील और प्लीड तीनों का मीनिंग अनुरोध करना ही है, लेकिन रिक्वेस्ट ट्रांजिटिव वर्ब है और पर्सन क्या है? ऑब्जेक्ट। और अपील क्या है? इनट्रांजिटिव वर्ब है, टू लेता है। और प्लीड क्या लेता है? विद। चलो नारा लगाओ, प्लीड विथ। लेकिन रिक्वेस्ट ट्रांजिटिव वर्ब है, प्रेपोजिशन नहीं लेगा। और अब देखिए मेरे ईशन जी, अ प्ली, डी हट गया, अरे प्लीज से ही तो ये बना है सर। अब यहाँ पर अ प्ली का मतलब याचिका, याचिका में हम जज के सामने रिक्वेस्ट करते हैं ना, तो प्लीज से ही प्लीड बना और प्लीज से ही अ प्ली बना, याचिका है, प्लीज कृपया से।
अब देखना, प्लीज माने कृपया, ये सब plead with, plead with, please. अब प्लीज जो एक वर्ब भी होता है, जब प्लीज वर्ब है तो इसका मतलब है किसी को खुश करना, वो अलग है, किसी को खुश करना अलग हो गया। अब आ जाओ request, I will up to आ गया ना, तो क्या आएगा? अपील। टू आ गया तो क्या आएगा? अपील। अब ये लड़का नहीं, अब यहाँ पर प्रेपोजिशन दिख रहा है नहीं, तो क्या आएगा? Request, request. This is my request. अब कोई नहीं ध्यान दे रहा है, अरे माई ने इसको क्या बना दिया? अब यहाँ बी के बाद ये नाउन ऑफ आइडेंटिटी, लेकिन यू को सपोर्ट कौन देगा? टैक्सी। अब रिक्वेस्ट के साथ टू आ रहा है, लेकिन रिक्वेस्ट अगर वर्ब था, रिक्वेस्ट यहाँ पर क्या था? वर्ब था, तो टू नहीं लगेगा। रिक्वेस्ट नाउन है तो टू लगेगा। अब देखो इन्फॉर्म और report to, inform transitive verb है और रिपोर्ट क्या लेता है? टू। याद रखना क्लोज टेस्ट वगैरह के हिसाब से इन्फॉर्म टू नहीं लेता, लेकिन रिपोर्ट टू लेता है। दोनों का मतलब क्या है? सूचित करना। किसको? अथॉरिटी, अधिकारी को। अब देखो all the candidates are asked, उनको कहा जाता है टू। अब यहाँ टू आ रहा है ना, तो इन्फॉर्म है या report? Report. All the candidates are asked to, to हट गया ना यहाँ से, अब क्या आएगा? इन्फॉर्म। देखो रिपोर्ट और इन्फॉर्म। अब भाइयों ये देखो बहुत बड़ा ये है और इसको अच्छी तरह याद कर लो। लीड टू खूब आता था न्यूज़पेपर में, याद है क्या? लीड टू समथिंग का मतलब किसी चीज का कारण बनना, कॉज करना, ये फ्रेजल वर्ब है लीड टू। और कॉज टीबी है, और रिजल्ट इन भी क्या है? फ्रेजल वर्ब है। रिजल्ट यहाँ वर्ब है। रिजल्ट इन समथिंग, समथिंग का मतलब है किसी चीज में परिणत होना, परिणत होना। परिणत होना जानते हो क्या? नहीं जानते, कोई बात नहीं। परिणत होना, जैसे देखो, जैसे देखो, his laziness, his, his hard work, his hard work resulted, परिणत हुआ किसमें? इन हिज सक्सेस। बोलो क्या मतलब है? उसकी मेहनत सफलता में परिणत हुई, उसकी मेहनत सफलता में तब्दील हुई। जानते हो क्या? सफलता में तब्दील हुई, सफलता में बदल गई।
रिजल्टेड इन। और यहाँ देखो रिजल्टेड इन हटा दो, लेड टू, उसका हार्ड वर्क सफलता का कारण बना, led to second form led to. और मेरे स्टूडेंट जी अब बताइए, कॉज्ड टू लिखूं या सिर्फ कॉज लिखूं? सिर्फ कॉज लिखूं। ये सब चीजें जो है ग्रामर में भी, क्लोज टेस्ट में भी और प्रेपोजिशन हर जगह ये आ सकता। समझ रहा है क्या? अरे यार इन तीनों का मतलब कारण बनना है मेरे भाई। एग्जाम्पल भी दे रहा हूं, उसकी मेहनत उसकी सफलता का कारण बनी, तो कॉज्ड, कॉज टी भी है तो टू नहीं ले रहा है। अब इसी भाव को रिजल्ट इन से भी लिख सकते हैं, उसकी मेहनत रिजल्टेड क्या है इन, यानी उसकी मेहनत सक्सेस में बदल गई या तब्दील हो गई। में लगाओ, सक्सेस में रिजल्ट हुई यानी तब्दील हो गई। और इसी के जगह लीड टू, लीड टू माने कारण बनना, तो उसकी सफलता ने कारण बना किसका? कॉज का। तीनों का तो मीनिंग एक ही है भाई, lead to result in cause, तीनों वर्ब है यहाँ पर। केयरलेसनेस बोलो क्या आएगा? टू आ रहा है ना, तो इस लड़का समझ ही नहीं रहा केयरलेसनेस क्या आएगा बोलो, लीड्स टू, और यहाँ टू हट गया तो क्या होगा? कॉजेस, कॉजेस। और तीसरे में बोलो क्या आएगा? रिजल्ट्स इन, आलस्य असफलता में परिवर्तित हो जाती है और आलस्य असफलता का कारण बनती है, कॉजेस। और यहाँ पर लीड्स टू, समझ रहा है क्या? तीनों का मतलब कारण बनना ही है मेरे भाई। अब देखना एक, अब ये इतना सही बता रहा है, ये सब कॉज तो वर्ब था, लेकिन द आने से अब ये कॉज क्या है? अब ये यहाँ पर क्या ले रहा है? Of, the cause of accident, the cause of accident, ऐसे कर दो, एक्सीडेंट का कारण। तो कॉज के साथ क्या आता है? ऑफ, लेकिन तुम भूल गए रीजन के साथ क्या आता है? फॉर। लिखो लिखो, the reason for the accident, ऐसे लिखो, the reason for an accident. ये लड़का नहीं समझ रहा है कि यहाँ पर द रीजन अगर होगा तो फॉर आएगा, the reason for an accident. और ये लड़का नहीं समझ रहा है the cause of, of an accident, ऐसे। अब यहाँ कॉज के साथ ऑफ लग रहा है, रीजन के साथ फॉर लग रहा है, रीजन फॉर द कॉज। ये कॉज नाउन हो चुका है यार, द के साथ तो यूज हो रहा है ना, अब ये नाउन है, ऑफ लेगा, इस प्रेपोजिशन ने इसको क्या कर रहा है? सपोर्ट।
अब मेरे स्टूडेंट भाइयों, इसमें एक कहानी में ट्विस्ट है, ये इंग्लिश लैंग्वेज कोई मैथ्स नहीं है। अब यहाँ पर देखो, इसको अलग कर दो, अ कॉज फॉर, ये पूरा कॉम्बिनेशन ही रट लो, अ कॉज फॉर कंसर्न। ये भाई जो है ना, हम लोग कैसे रटते थोड़े नहीं है, हम लोग के माइंड में बैठ जाता है कॉम्बिनेशन। और ऐसे लाखों करोड़ लोग ऐसे ही सीखे, वो कहीं कोचिंग और किताब से कोई इंग्लिश नहीं सीखा आज तक, यहाँ वीआईपीएम के स्टूडेंट को छोड़कर, क्योंकि रूल रटाता नहीं हूँ, सेंस बिल्ड कराता हूँ। स्टूडेंट जी आप ध्यान नहीं दे रहे हो, चिंता, चिंता का क्या है, ऑफ नहीं for, a cause for concern. चिंता, अब यहाँ पर फॉर आता है, याद रख लो, a cause for concern, a cause for, a cause for, ये सब न्यूज़पेपर में आएँगे। Lead to, result in, a cause for concern, the cause of accident, ये सब न्यूज़पेपर में आएगा तो अपने आप सही हो जाएगा। अभी बैठो, अभी तो पढ़ा रहा हूं, अभी तो एक्स्ट्रा टाइम ले रहा हूं ना। अब देखना, अब ये लड़का रट लिया लीड टू, लीड टू, इसीलिए तो ये कोर्स बनाया। अब लीड यहाँ ट्रांजिटिव बन गया और किसी ऑर्गेनाइजेशन या किसी टीम को लीड करने का मतलब नेतृत्व करना, कारण का मीनिंग खत्म। अब ये वर्ब बन गई कारण। ये सब सेंसिटिव वर्ड्स हैं, कॉज, लीड, रिजल्ट, ये सब सेंसिटिव वर्ड्स हैं, इसीलिए इनको पढ़ा रहा हूं। क्लोज टेस्ट, कॉमन एरर, कहीं भी आ सकते हैं ये वर्ड। किताबों के आधार पर Dhoni leads the team well, to मत लगाना, धोनी टीम का नेतृत्व अच्छा करता है। धोनी लेड सेकंड फॉर्म है, लेड, अब यहाँ पर नेतृत्व नहीं है, Dhoni led the team to victory, अर्थ लिखो, धोनी ने टीम को जीत दिलाई। अब दिलाने के लिए यहाँ कोई मीनिंग नहीं है हिंदी में, तो लिख लो धोनी ने टीम को जीत दिलाई। ऐसी हालत में आकर अपने जिंदगी में धन्यता लाओ, led the team to victory. और यह भी हो सकता है Dhoni led the team to defeat. अब इसका मतलब नहीं, धोनी नहीं, बाबर, बाबर लिखो, Babar led the team to defeat, Babar ने टीम को हार दिलवाई। यार इंडिया वाले बहुत बेहुदे खिलाड़ी हैं यार, ना तो इनके बॉलिंग में दम है ना तो बैटिंग में। खिलाड़ी तो अच्छे हैं, जैसे विराट कोहली है, सूर्य कुमार है, अच्छे हैं, लेकिन ये जो शुरू वाले दो हैं ना, हर बार अंदर ही जो है जो प्ले डाउन होता है। और डर के ना, डर आ गई है उसके अंदर। उसके जगह मैं सोच रहा हूँ कि उसको ऋषभ पंत को ला दो। ऋषभ पंत, तू टेस्ट मैच देखता नहीं है ना? टेस्ट मैच में, अरे सुन पहले, लेफ्ट ही है, वहाँ पर बाउंसी पिचेज हैं और शुरू में छह ओवर में आगे रहते हैं खिलाड़ी, तो आगे क्योंकि वो डरता नहीं, फियरलेस क्रिकेटर है, और आगे बढ़ बढ़ के अगर तीन चार पाँच छक्के मार देना और लेफ्ट राइट का कॉम्बिनेशन भी डिस्टर्ब करता है लेंथ, बस मजा आ जाएगा। इनसे तो राहुल से तो अच्छा ही कर देगा। और इस समय इंडिया का बेस्ट बैट्समैन कौन है? सूर्या है। उसका क्लास ही अलग है, उसका क्लास ही अलग है। धोनी डिसीजन लेड टू, अब देखो लेड टू का मतलब धोनी का निर्णय कारण बना टीम के, अब लेड टू, और यहाँ पर धोनी ने टीम को जीत दिलाई और यहाँ धोनी टीम का नेतृत्व करता है। ऐसे जब पढ़ोगे तो अपने आप सेंस आने लगेगा और आपके जीवन में धन्यता आएगी। अब ये लड़का नहीं समझ रहा है कि लीड नाउन भी होती है, तुम्हारी लीड हमारी लीड, बढ़त, the lead of our team, हमारे टीम की बढ़त। अब देखना ये क्यों ये सेंसिटिव वर्ड्स हैं, क्योंकि ये अभी इनको पता है मैं इतने साल से पढ़ा रहा हूँ, लेकिन मैंने जब देखा पेपर प्री पीएस के सारे वर्ड्स को देखा, मैंने कहा कि ये मूर्ख जो है red blue back black blue पता नहीं क्या क्या पढ़ते हैं। अरे जो बता रहा हूँ इसी को पढ़ लो, केमिस्ट्री को पढ़ो, पहले इसको खाओ, एक महीने बाद एग्जाम देने जाना ना, पहले इसको खाओ। और मैं हफ्ते में दो दिन फ्राइडे सैटरडे वन वर्ड पढ़ाऊँगा, दो दिन वन वर्ड में प्रीफिक्स सफिक्स करा के समझा दूँगा। समझ गया क्यों? हाँ। अब ये अकंपनी ट्रांजिटिव वर्ब है, समझिए क्लोज में क्यों खतरनाक वर्ड है ये। तो ये लड़का नहीं समझ रहा है कि किसी पर्सन को, को लगाओ टीओ, किसी पर्सन को अकंपनी करने का मतलब उसके साथ जाना, और किसी घटना या एक्शन को अकंपनी करने का मतलब एक साथ घटित होना, दो वर्ड है। जैसे फॉलो आया था न्यूज़पेपर में, पर्सन को, अरे रूल को फॉलो करने वाला ओबे, पर्सन रूल फॉलो कर रहा है तो ओबे, लेकिन कोई घटना कोई कानून फॉलो कर रहा है तो उसका मतलब हैपन आफ्टर। तो फॉलो में तो हैपन आफ्टर और अकंपनी में हैपन टुगेदर, हैपन टुगेदर, और यहाँ पर गो टुगेदर, साथ जाना।
अब देखना ये बंदे इतना सही है ये एक्सरसाइज, लेकिन कोई ध्यान ही नहीं देता। वो तो मैंने प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने के बाद मैंने कहा कि पहले तो मैं प्रीवियस ईयर से पहले ये करा दूँ, ये प्रीवियस ईयर का बाप है ये। अब देख जन, he accompanied with his father, Hindi में जाओगे तो अपने पिता के साथ गया, कहां गया? टैक्सी टू द रेलवे। ये गलत क्यों है कि अकंपनीड ट्रांजिटिव वर्ब है और फादर क्या है? ऑब्जेक्ट है, बीच में विद का यूज नहीं आएगा, तो ये गलत है। समझ गए? बाप और बेटे दोनों ही समझे यहां पर, ये ट्रांजिटिव वर्ब है और ये क्या है? ऑब्जेक्ट है, विद नहीं आएगा। He accompanied his father to the railway station. अब देखो ही, अब देखो पैसे बनाओ इसका, कुछ तो देखो, ये, ये ट्रांजिटिव वर्ब और ये क्या है? ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट क्या बन गया? सब्जेक्ट। अब ये बीटी थ्री, सनी बीटी थ्री याद है? तो बीटी थ्री फादर को अकंपनी किया गया किसके द्वारा? उसके द्वारा। कहां? Taxi to the railway station. With मत लगाना कंपनी के साथ, ठीक है। Both the incidents accompanied each other, यानी एक दूसरे के साथ घटित हुए। हैपन टुगेदर है ये, ये बोलो ये क्या है? हैपन टुगेदर, एक साथ घटित होने का। इन्फ्लेशन अकंपनीड बाय रिसेशन। अरे एक बार तो देख ले, तेरा जो समझिए तो देख ले यार, ये देख, ये क्या है? फादर सब्जेक्ट है, और ये अकंपनीड क्या है? Which is accompanied. तो ध्यान ही नहीं दे रहा है। Inflation which is accompanied by a recession, वह महंगाई जो रिसेशन के साथ घटित होती है। ये एडजेक्टिव क्लॉज था, ये एंटीसीडेंट है, विच और इज को साइलेंट कर दिया तो ये अकंपनीड बाय रिसेशन, ये पूरा इसका क्या है? एडजेक्टिव फ्रेज है। मेरे साथ चलो, मंदी के साथ, मंदी के साथ घटित होने वाली महंगाई। अब ये फादर सब्जेक्ट है, इसका मदर वर्ब क्या है? क्रिपल कर देती है। मीनिंग ना आए कोई दिक्कत नहीं, क्रिपल कर देती है। किसको क्रिपल कर देती है? इकोनॉमी को, ऑफ अ कंट्री। तो अर्थव्यवस्था को क्रिपल करती है यानी पंगु बना देती है। पंगु जानते हो क्या? पंगु बना देती है यानी जब आदमी पंगु हो जाएगा तो तेज चलेगा या धीरे धीरे? धीरे धीरे। तो अर्थव्यवस्था को पंगु बना देगी तो तेजी से बढ़ेगी या धीरे धीरे? आर्थिक विकास को कम रोक देती है। पंगु, क्रिपल वर्ड देखो, क्रिपल।
अब देखना डिस्पेल, अब ये देखना है, ये देखना, ये लड़का नहीं ध्यान दे रहा है। डिस माने अवे, ये लड़का क्यों नहीं ध्यान दे? डिस का मतलब क्या है? अवे, और पेल का मतलब पुश। तो डिस्पेल, आइडिया को डिस्पेल करना, फीलिंग को डिस्पेल करना, बिलीफ या फियर को डिस्पेल करने का मतलब दिमाग से उसको निकालना, दिमाग से निकालना, डिस्पेल। अब इस लड़के पे क्यों गुस्सा हो रहा हूं मैं, देखना है, इसलिए हो रहा हूं, ये देखो ऐसे ऐसे वर्ड्स ला रहा हूं कि ये पागल हो जाएंगे। ये है पाइप, पाइप के अंदर, पाइप से इसमें क्या जा रहा है? पानी, और इम क्या है? इन है। लेकिन ये पाइप जो है ये रूट वर्ड है, और इन जो है इस एन को क्या बना दिया? एम। तो इम पाइप, इम पाइप, इम पाइप, तो बोलने में अजीब लग रहा था। फिर अंग्रेजों ने उसके क्या बना दिया? बाइब। जब यही ब्रेन के अंदर जब कोई फीलिंग जाती है तो उसको इम्बाइब, और टंकी के अंदर पानी जाता है तो इम पाइप। ये कोई वर्ड नहीं है, मैंने पहले सोचा कि ये इन माने अंदर पाइप, जैसे टैंक के अंदर पानी जा रहा है वैसे ब्रेन, टैंक के अंदर तो इम पाइप, उसी तरह ब्रेन के अंदर फीलिंग जाए तो इम्बाइब, ब्रेन के अंदर फीलिंग जाए तो बी फॉर ब्रेन। तो अब देखो ब्रेन, अब यहां पर नॉलेज या फीलिंग को अपने अंदर लाना, इम्बाइब बहुत ही अच्छा वर्ड है भाइयों बहनों। ऐसे ऐसे वर्ड्स दिया है मैंने, इम्बाइब और एसिमिलेट। देखो तुम नहीं ध्यान दे रहे, ये एडी था और ये सिमिलेट था। समझो एडी मैंने बताया था टुवर्ड्स, टुवर्ड्स का मतलब पास। तो किसी नॉलेज को, किसी आइडियाज को एसिमिलेट करोगे तो उसको अपने पास ला दोगे। अब ये सिमुलेट का जो एस है ये क्या हो जाएगा? एस बन जाता। अब जैसे देखो हमार, हम लोगों ने क्या किया, बेबीलोनिया था मिस्र में, वहां पे मिस्र की कैप थी बेबीलोनिया, पर्शिया, इतने बड़े बड़े जो है इनके <coughs> सिविलाइजेशन थे, सब नष्ट हो गए। <coughs> क्योंकि वो दूसरों से हमेशा लड़ते ही रहे। हम लोग क्या करते हैं कि कोई हमारे यहां आया तो हम उसको क्या कर लिए, एसिमिलेट कर लिए, एड प्लस सिमुलेट, अपना बना लिए, सिमिलर, अपने समान उनको बना लिया। तो एसिमिलेट का मतलब है आत्मा साथ, आत्मा माने अंदर, साथ माने साथ, तो एसिमिलेट करने का मतलब है किसी आइडिया या विचार या कल्चर को आत्मसात करना या इम्बाइब। तो इम्बाइब और एसिमिलेट एक दूसरे के क्या है? सिनोनिम है। इम का मतलब ये इन है, अंदर, ज्ञान अंदर आ रहा है ब्रेन में, और एड प्लस सिमुलेट हमारे उसको अंदर अपना लग रहा है, अपना बना लिया, अपना अंग बना लिया, तो एसिमिलेट कर लिया। तो एसिमिलेट इनटू, अब देखना, तो किसी आइडिया, टेक्निक या इंफॉर्मेशन को क्या कर लिया? एसिमिलेट कर लिया, अपना आत्मसात करना। और इम्बाइब करने का मतलब भी आत्मसात करना ही है। अब ये एक intransitive verb preposition, phrasal verb meaning बदल गई। एसिमिलेट इनटू अदर कम्युनिटीज का मतलब घुलना मिलना। विदेशी आए तो इंडिया के अंदर ही क्या हो गए? एसिमिलेट हो गए। क्योंकि यहाँ के लोग वो आए, सब यहूदी लोग आए और तमाम पारसी लोग भाग भाग के वहां से आए। आओ बैठो रहो, लोग जाके उनको खाना पीना दे, लो साहब खाओ, लो तुम अपना वो बना लो, पूजा का घर बना लो, बल्कि वो लोग ईंट दे देते थे, पत्थर लो साहब बनाओ। ऐसे लोग थे। अभी भी गांव में ऐसे लोग हैं, अभी भी हैं, कम है लेकिन हैं, कम है लेकिन है। लो सब लोग, इतनी सहजता थी, इसीलिए जो है आज भी अपना वजूद बचा हुआ है, सिर्फ इसलिए, इसलिए वजूद बचा हुआ है, अपनी संस्कृति बची हुई है, इसीलिए बची हुई है। तो इम्बाइब और एसिमिलेट। अब इससे नाउन बनाओ, एसिमिलेट से एसिमिलेशन क्या बनता है? अब देखना, फॉरेनर्स केम टू इंडिया, विदेशी भारत आए टैक्सी से to India, and assimilate, and ने विदेशी को क्या कर दिया? Silent. Assimilated into the local community, उनके अंदर घुल मिल गए। तो एसिमिलेट इनटू का मतलब घुलना मिलना, और किसी आइडिया को एसिमिलेट करने का मतलब आत्मसात करना। Indian culture has the tendency माने, अरे बोलो टेंडेंसी का मतलब क्या होता है? प्रवृत्ति नहीं सुने हो क्या? किसी ने प्रवृत्ति सुना है क्या? नेचर, नेचुरल बिहेवियर को क्या बोलते हैं? टेंडेंसी। लिखो नेचुरल बिहेवियर, लिखो नेचुरल बिहेवियर को क्या बोलते हैं भाइयों बहनों? Tendency. Natural behaviour, tendency. Natural behaviour को क्या बोलते हैं? टेंडेंसी। टू एसिमिलेट क्या करने के लिए? आत्मसात करने के लिए। किसको? दूसरों के कल्चर्स को। दूसरों के कल्चर को एसिमिलेट करने की टेंडेंसी रखता है कौन? इंडियन कल्चर, आत्मसात।
अब देखना, ये देखो कल्टीवेटर है। कल्टीवेटर क्या कर रहा है? खेत जोत रहा है। तो कल्टीवेटर से ही कल्चर बना, और कल्चर से क्या बना? एग्रीकल्चर बना। अब ये लड़का नहीं समझ रहा है कि कल्टीवेटर कल्टीवेट से बना है ना, तो कल्टीवेट हम खेत को भी करते हैं। और ये तो देखो, ये तो देखो, ये देखो, हैबिट को, एटीट्यूड को या स्किल को कल्टीवेट करने का मतलब दिमाग रूपी खेत में खेत जोत करके उसमें इस एटीट्यूड स्किल का बीज बोना और धीरे धीरे उसको विकसित करना। यानी अपने दिमाग रूपी खेत में हैबिट, एटीट्यूड और स्किल को कल्टीवेट करने का मतलब है उसको डेवलप करना। ठीक वैसे ही जैसे खेत में फसल को कल्टीवेट करते हैं। कल्टीवेटर तो देखा होगा ना, तो कल्टीवेट उसी से याद करना। तो कल्टीवेटर तो खेत में पौधे के लिए यूज कर रहा है, लेकिन यहाँ कल्टीवेट पौधे को, अम, आ, अपने दिमाग में हैबिट और एटीट्यूड और स्किल को विकसित करना। सिनोनिम इसका क्या है? इन कितने अच्छे अच्छे वर्ड दे रहा है। इम्बाइब का सिनोनिम मत हंस, मत उधर कर, नहीं तो जानता है कि कभी कुछ भी हो सकता है हादसा तेरे साथ, कभी भी हो सकता है। तो यहाँ पर, और तुम लोग भी उधर ध्यान मत दो पीछे वालों, यहाँ पर समझो इम्बाइब का सिनोनिम क्या है? एसिमिलेट। और इनकलकेट का, कल्टीवेट का सिनोनिम क्या है? इनकलकेट और डेवलप। देखो इन माने अंदर, कल्टीवेट से ही बना है कल, कलकेट तो समझो, कल्टीवेटर, कलकेट, कल्टीवेट और इनकलकेट। ये सी यू एल जो है ना, ये खेती यानी कि बीज बो करके उसको बढ़ाना। तो इनकलकेट किसको करेंगे? हैबिट, एटीट्यूड और स्किल को। तो चलो कल्टीवेट का सिनोनिम बोलो, इनकलकेट या डेवलप। अब जमीन को, लैंड को कल्टीवेट करते हैं तो खेती के लिए उसको तैयार करना, और क्रॉप को कल्टीवेट करते हैं तो फसल उगाना, और हैबिट और एटीट्यूड को कल्टीवेट करते हैं तो उसको विकसित करना। ये सब चीजें सीखना है अपने को मनुष्य जीवन में। सिंगल वर्ड की मीनिंग, इसीलिए केमिस्ट्री ऑफ वर्ड्स है, इसमें जाओ, इसको पढ़ो, अपने आप सुधरने लगेगा और मीनिंग याद भी होने लगेगा। समझ रहे हो क्या? ऐसे समझ यार, हैबिट को, एटीट्यूड को, स्किल को कल्टीवेट करना का मतलब उसको विकसित करना, और जमीन को कल्टीवेट करने का मतलब उसको खेत के तैयार करना, और क्रॉप को कल्टीवेट करने का मतलब उसको उगाना। बोलो भारत माता की जय। जाओ, कल न्यूज़पेपर मिलेगा।